Hello and welcome everyone. प्यारे साथियों, आज से हम लोग REDOX रिएक्शन मतलब कि जो REDOX वाला जो चैप्टर है उसको कंप्लीट करने जा रहे हैं या स्टार्ट करने जा रहे हैं बोलना चाहिए। हालांकि दो क्लास तीन क्लास में इसको पूरा कंप्लीट भी कर लेंगे और मैं बहुत सारी यूनिक यूनिक चीज़ें आप लोगों को इसमें कवर कराने वाला हूँ। कारण क्या है पता है? क्योंकि जो REDOX रिएक्शन के जो एप्लीकेशंस होते हैं, जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, वो आप लोग को CHEMISTRY के तीन चार अलग अलग चैप्टरों में देखने मिलेंगे और वहाँ पर वो चीज़ें बहुत टफ हो जाएंगी अगर आप बेसिक चीज़ों को यहाँ पर क्लियर करके नहीं रखोगे। जैसे आपका REDOX का जो एप्लीकेशन रहेगा, केमिकल रिएक्शन बैलेंसिंग करने वाला जो खेल है, वो आपको S block element, P block element, D and F block element सब जगह काम आता है ना, सब जगह काम आता है। REDOX रिएक्शन का ही एप्लीकेशन मोल कॉन्सेप्ट में आप REDOX टाइट्रेशन के नाम से करते हैं, हायर ऑर्डर कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसके अलावा REDOX का ही जो एप्लीकेशन यूज होता है उसको हम लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जो सेल के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होते हैं वहां पर सॉल्व करने में यूज करते हैं। REDOX का ही एप्लीकेशन है कि ऑर्गेनिक CHEMISTRY तक में इसके बड़े अच्छे खासे आप लोग को उपयोग देखने मिलेंगे। तो जितनी भी चीज़ें मैं कवर करवाऊंगा आप समझ लीजिए कि that will be more than sufficient और आपको वो सारी चीज़ें मेंटेन करनी है। आपको टफ लगने वाले चैप्टर इतना आसान, इतना सरल लगने लगेगा ना कि ऑन योर फिंगर टिप्स आप चीज़ों को सॉल्व करने में कैपेबल हो जाओगे। तो फिलहाल के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जियो हमारा केमिकल रिएक्शन होता है, कभी भी पूछा जाता है केमिकल रिएक्शन कितने टाइप के होते हैं, तो मेरे प्यारे साथियों सभी लोग अलग-अलग जवाब देते हैं। कुछ लोग कहते हैं सर फास्ट रिएक्शन होता है, स्लो रिएक्शन होता है, मतलब तीव्र और मंद अभिक्रिया। कुछ लोग कहते हैं फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन, अग्र और पश्च अभिक्रिया। कुछ लोग कहेंगे सर ऊष्माशोषी और ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, मतलब एंडोथर्मिक या एक्सोथर्मिक रिएक्शन। बट एक्चुअल में जो केमिकल रिएक्शन है ना प्यारे प्यारे साथियों, वो पूरे यूनिवर्स के जितने भी CHEMISTRY के केमिकल रिएक्शंस हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। एक है रिवर्सिबल रिएक्शन, दूसरा है इरिवर्सिबल रिएक्शन। इसको मैंने केमिकल इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर में ऑलरेडी इस पे बहुत ज़्यादा बात किया होगा, एक एक चीज़ को मैंने कॉन्सेप्चुअली क्लियर कराया होगा, उत्क्रमणीय और अनुत्क्रमणीय। अब उनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज है वो सारी मैंने आपको बताई। फिर मैंने ये भी बताया होगा कि यूनिवर्स में जितने भी प्रैक्टिकल रिएक्शन है जो यथासंभव एग्जिस्ट करते हैं, संभव हैं, वो सभी के सभी क्या है, इरिवर्सिबल रिएक्शन है, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया में आती हैं। और उसमें भी, उसमें भी सारे के सारे 99.9% आप केमिकल रिएक्शन क्या मानोगे सर, REDOX रिएक्शन मानोगे। क्या मानोगे? REDOX. REDOX का मतलब लाल बैला नहीं है, ठीक है। That's a part of two different chemical reaction जिसमें आप लोग ऑक्सीडेशन और रिडक्शन लेते हो। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन मतलब ऑक्सीकरण और अपचयन। तो रिडक्शन का आर ई डी और ऑक्सीडेशन का ओ एक्स मिलकर क्या बन गया है, REDOX रिएक्शन। क्या बनता है, REDOX रिएक्शन। तो REDOX रिएक्शन क्या है, एक कंप्लीट रिएक्शन है।
जो दो अर्ध अभिक्रियाओं में बढ़ती है, हाफ रिएक्शंस में बढ़ती है। एक कहलाता है रिडक्शन रिएक्शन, जिसको हम लोग नाम देते हैं अपचयन अभिक्रिया। क्या नाम देंगे दोस्तों? अपचयन अभिक्रिया। और दूसरा हमारा आता है, दूसरा हमारा आता है ऑक्सीकरण अभिक्रिया, जिसे हम लोग ऑक्सीडेशन रिएक्शन के नाम से जानते हैं। तो दो प्रकार का ऑक्सीकरण अपचयन, ये दोनों कंप्लीट रिएक्शन है कि हाफ रिएक्शन है? तो सर ये हाफ रिएक्शन है, अर्ध अभिक्रिया है, और दोनों मिलकर बनाती हैं कंप्लीट रेडॉक्स को। Is that clear everyone? सबको बातें समझ में आ रही हैं, अच्छे से क्लियर है? अब चलिए, अब ऑक्सीकरण और अपचयन, ये जो दो हाफ रिएक्शन हुई ना, अब इनकी प्रॉपर्टीज को जानेंगे। पूरे सिस्टम से मैं सीधे सीधे चीजें उठाऊंगा ना, और हायर लेवल तक अपन जाएंगे, क्योंकि चार अलग अलग चैप्टरों में इसके एप्लीकेशंस यूज होने वाले हैं भाई। तो एक बार पढ़ो, चार जगह एकदम खुश हो जाओ, ठीक है? Buy one get four free, क्या ही मेगा ऑफर चल रहा है। चलिए अब आती है ऑक्सीडेशन, मतलब ऑक्सीकरण अभिक्रिया, और उससे रिलेटेड प्रमुख जो उसके अभिग्रहित हैं, मतलब पॉइंट्स हैं, अब उनको समझते हैं। तो ये इंग्लिश में है, हिंदी में भी है, बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। अरे सर हिंदी कहाँ गया, आ गया हिंदी। ऑक्सीकरण अभिक्रिया, नाम में ही ऑक्सी मतलब ऑक्सीजन छुपा हुआ है ना भाई। कोड से याद करो इसको, ट्रिक बना लो कि ऑक्सीजन है इसमें, ऑक्सीकरण में, तो ऑक्सीजन का जुड़ना ही क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण। बट एक बात हमेशा समझो कि क्या हर रिएक्शन, देखो हर रिएक्शन रेडॉक्स रिएक्शन है, मैंने बताया 99.9% रिएक्शन जो हमारी पृथ्वी पर होता है वो रेडॉक्स की श्रेणी में आता है, मतलब ऑक्सीकरण और अपचयन में बटेगा ही बटेगा। किताबों में लिखा रहता है, जैसे आप जूनियर लेवल में जब पढ़ रहे होते हैं तो हाइड्रोजन का जुड़ना अपचयन है और ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण है। पर अगर मैं आपसे एक ऐसा सवाल कर दूं कि चलो PCl5 है, PCl5 में अपन ना मान लीजिए हम ऐसा कर रहे हैं, ये बना रहे हैं आपका two times of PCl5, ठीक है, बैलेंस कर लेना, 10 हो गया, ये 4 था ना, ठीक है, तो इसको आप लोग ना 10 मोल ले लो <laughs> और इसको फिर आप लोग 4 मोल ले लो, ठीक, बैलेंस हो गया। तो PCl5 में कौन सा ऑक्सीजन जुड़ा है, नहीं जुड़ा है। कौन सा हाइड्रोजन जुड़ा है, नहीं जुड़ा है। तो क्या ये ऑक्सीकरण अपचयन की श्रेणी में नहीं आएगा? आएगा। इसलिए मैंने थोड़ा डेफिनेशन को परिवर्तित किया है। मैंने लिखा है किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन या विद्युत ऋणी तत्व का जुड़ना, ऑक्सीजन या विद्युत ऋणी तत्व का जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहलाता है। खाली ऑक्सीजन ही और खाली हाइड्रोजन ही इस पृथ्वी पे ऐसे दो तत्व नहीं है जो सबसे संयोग करते रहें।
भैया फास्फोरस क्लोरीन जुड़ के भी ऑक्सीकरण अभिक्रिया दिखा सकता है। इज दैट क्लियर एवरीवन? समझ में आ रही है बातें? तो इसीलिए डेफिनेशन, किताबी डेफिनेशन को हमने थोड़ा सा चेंज कर दिया। ऑक्सीकरण, ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण नहीं है। ऑक्सीजन या उसके जैसे विद्युत ऋणी तत्व भी, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट भी अगर एड ऑन हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं, तो फिर वो क्या कहलाएगा? ऑक्सीकरण कहलाएगा। और उसी तरीके से हाइड्रोजन या विद्युत धनी तत्व का निष्कासन होगा। अरे भैया नेगेटिव जुड़ रहा है, विद्युत ऋणी जुड़ रहा है, तो विद्युत धनी एलिमेंट लोग बाहर जाएंगे ना, ठीक है। और ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या है? एक अर्ध अभिक्रिया है, हाफ रिएक्शन, ये तो अभी हमने क्लियर किया। साथ ही साथ में ऑक्सीकरण अभिक्रिया के दौरान इलेक्ट्रॉनों का त्याग होता है, means oxidation is a de electronation process. इसमें इलेक्ट्रॉन निकलता है। कहने का मतलब क्या है मेरे प्यारे साथियों कि इसमें इलेक्ट्रॉन निकलता है। जैसे मैं एफ ई प्लस टू में एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो फिर यहां पर क्या हो जाएगा, एफ ई प्लस थ्री बन जाएगा। समझ में आ रही है बात है? इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, रिमूव हो गया। देखो ना इधर का चार्ज क्या है, प्लस टू, अब इधर का भी चार्ज क्या है, प्लस थ्री, और इलेक्ट्रॉन पे माइनस वन, टोटल क्या है, प्लस टू। चार्ज बैलेंस है, बिल्कुल है सर, मतलब रिएक्शन सही है अपना। तो आप यहां से देख पा रहे हो कि इलेक्ट्रोनेशन, सॉरी डी इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस हो रहा है, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है, इसलिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या नाम देते हैं, ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन प्रोसेस। अब मेरी बात ध्यान से समझना, क्या कहना चाह रहा हूं कि जब मैंने डी इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस किया, इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकला तो यहाँ प्लस टू चार्ज से क्या हो गया, प्लस थ्री चार्ज। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहीं से हम लोग को मिलता है कि ऑक्सीकरण और अपचयन में अब आगे से आप लोग को फर्क करना होगा, तब आप उसके आवेशों के आधार पर करेंगे। यहां कोई हाइड्रोजन कोई ऑक्सीजन निकल नहीं रहा है, ना जुड़ रहा है, तो कैसे तय कर पाएंगे? तो सबसे अच्छा तरीका है चार्ज को देखो, आवेश को देखो। डी इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस से मतलब आवेश का मान बढ़ रहा है, प्लस टू से प्लस थ्री हो रहा है। तो अगर, अगर आपका मेरे प्यारे साथियों ऑक्सीडेशन नंबर या ऑक्सीडेशन स्टेट की वैल्यू बढ़ेगी, धनावेशों की संख्या बढ़ेगी, तो भैया वो प्रोसेस ऑक्सीकरण कहलाएगा। शॉर्टकट में मैंने उसको ऑक्सीडेशन लिखा है। Is that clear everyone? Similarly अगर मान लीजिए मैं सी एल माइनस से सी एल टू बना रहा हूं, चलो बताओ क्या ये ऑक्सीडेशन है कि अपचयन है? तो आप देखोगे सर माइनस वन से जीरो जा रहे हो, किसी भी मॉलिक्यूल जो खुद के साथ ही बॉन्ड बनाए रहे, जैसे सी एल सी एल के बीच में बॉन्ड है तो उसका ऑक्सीकरण अवस्था आप शून्य मानते हैं। तो माइनस वन से जीरो जा रहे हो, कौन बड़ा है? तो जीरो आगे आता है, माइनस वन पीछे आता है, प्लस वन आगे जाता है। जो चीज जितने दाहिनी ओर आती है उसकी वैल्यू उतनी ज्यादा होती है। तो इसलिए आप समझ पा रहे हैं यहां भी आप लोग का ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो रहा है दोस्तों, बढ़ रहा है। मतलब ये प्रोसेस भी किस में गिना जाएगा, ऑक्सीकरण में, ऑक्सीडेशन प्रोसेस में काउंट होगा। इज दैट क्लियर एवरीवन? सबको समझ में आ रहा है? तो कुल मिला जुला के ऑक्सीडेशन का मतलब होता है पॉजिटिव चार्ज का संख्या बढ़ जाना। अब उसी का उल्टा कौन हो जाएगा, अपचयन हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा। पूरा उल्टा उल्टा काम करो। वहां ऑक्सीजन या इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जुड़ रहा था तो यहाँ हाइड्रोजन या इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जुड़ेगा।
ठीक है। अच्छा, ऑक्सीडेशन का इंग्लिश में भी आप लोग देखना चाहो तो ये पूरे वही पॉइंट्स हैं जो मैंने अभी आपको हिंदी में बताया है। सिमिलरली रिडक्शन वाले को भी देख लो। अच्छा देखो, ये बड़े सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक है, ऑक्सीडेशन में कि भैया ऑक्सीजन जुड़ जाए तो सीधे सीधे क्या हो गया, ऑक्सीकरण प्रोसेस है। सारे के सारे एग्जाम्पल कौन से रिएक्शन के हैं, ऑक्सीडेशन रिएक्शन के हैं, ठीक। कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा, ऑक्सीजन का जुड़ना तो ऑक्सीडेशन है ही। हाइड्रोजन का बाहर निकलना, इसके साथ अभी हाइड्रोजन था, अब ये टूट के बाहर निकल गया, तो भी ये क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण कहलाता है। फिर मैंने बोला केवल ऑक्सीजन से ही नहीं, कोई भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट भी अगर आपसे जुड़ता है तो भी वो क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण ही कहलाता है। अब यहां देखो Fe0 से Fe plus two हुआ, दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, डी इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस हो रहा है भाई, तो भैया ये भी क्या कहलाएगा, ऑक्सीकरण कहलाएगा। और मैंने हमेशा बोला है जब भी धनावेशों की संख्या बढ़ेगी, अमाउंट ऑफ पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, तब वो प्रोसेस ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन कहलाएगा। सिमिलरली आप देखो प्लस टू से प्लस फोर जा रहे हो, माइनस वन से लेके जीरो जा रहे हो, तो इस तरीके से जब भी पॉजिटिव चार्ज या चार्ज का अमाउंट में इंक्रीमेंट हो रहा है, बढ़ोतरी हो रही है, तब वो क्या है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहला रहा है। हर टाइप के मैंने आपको ऑक्सीडेशन रिएक्शन यहां पर दिखा दिए। अब नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे दोस्तों, रिडक्शन रिएक्शन के बारे में जानेंगे, मतलब अपचयन अभिक्रिया, ठीक है। चलिए इसी को हिंदी में देख लिया जाए, फिर इंग्लिश में सेम पॉइंट वहां पर रखी हुई है। मैं दोनों को बाईलैंग्वेज लेकर चल रहा हूं, किसी भी लैंग्वेज के स्टूडेंट को मेरी क्लासेस में कोई दिक्कत तो नहीं होती है, ठीक है, और होती होगी तो बताना भाई, काम करेंगे और क्या। अपचयन अभिक्रिया, रिडक्शन रिएक्शन, बिल्कुल ऑक्सीडेशन का उल्टा। वहां ऑक्सीजन या इलेक्ट्रोनेगेटिव जुड़ रहा था, यहां हाइड्रोजन या इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जुड़ेगा। वहां हाइड्रोजन या इलेक्ट्रोपॉजिटिव बाहर निकल रहा था, तो भैया यहां पर ऑक्सीजन या विद्युत ऋणी तत्व बाहर निकलेंगे। एकदम उल्टा हो रहा है ना, जज्बात बदल दो, हालात बदल दो, ऐसा हाल। वो भी हाफ रिएक्शन था, ये भी हाफ रिएक्शन है, दोनों कंप्लीट होकर रेडॉक्स बनाते हैं। वहां डी इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस होता था, इलेक्ट्रॉन त्यागा जाता था। यहां पर इलेक्ट्रॉनों का क्या होगा दोस्तों, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, मतलब ये इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस है, इलेक्ट्रॉनों का योग होगा यहां पर, ठीक है। और इस अभिक्रिया में धनावेशों की संख्या घट जाएगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन आके जुड़ रहा है, इलेक्ट्रॉन जुड़ रहा है मतलब नेगेटिव चार्ज जुड़ रहा है, है ना, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना नेगेटिव चार्ज जुड़ रहा है, इसलिए धनावेशों की संख्या क्या होने लगेगी, डिक्रीज करने लगेगी, घटने लगेगी, ठीक है। Amount of positive charge of any substance decreases. जैसे अब आप यहाँ पर एग्जाम्पल देख लीजिए, एग्जाम्पल अगर आप देख रहे हो, हाइड्रोजन आके जुड़ा, हाइड्रोजन जुड़ रहा है मतलब रिडक्शन रिएक्शन है, बिल्कुल है सर। यहां पर देखो कार्बन से ऑक्सीजन का बाहर निकलना, CO2 से ऑक्सीजन का बाहर निकलना भी क्या है, रिडक्शन रिएक्शन है। किताबी परिभाषा, हाइड्रोजन का जुड़ना अपचयन है, ऑक्सीजन का बाहर निकलना भी अपचयन है। चार्ज वाइज अगर मैं देखता हूं मेरे प्यारे साथियों, तो रिडक्शन रिएक्शन क्या है, एक इलेक्ट्रोनेशन प्रोसेस है। यहाँ इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है, इलेक्ट्रॉन आके जुड़ता है।
जब इलेक्ट्रॉन जुड़ेगा तो यहाँ एस ई प्लस फोर से एस एन प्लस फोर से आप लोग कहाँ पहुंच रहे हैं, एस एन प्लस टू में पहुंच रहे हैं। जब ऐसा हो रहा है आपका, तब आप साफ साफ देख रहे हैं कि आपका ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीकरण संख्या घट रही है। जब ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन नंबर घटता है तब ये कौन सी अभिक्रिया कहलाती है, ये अपचयन अभिक्रिया कहलाएगी। ठीक, सिमिलरली एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू जा रहे हो, अमाउंट ऑफ पॉजिटिव चार्ज घट रहा है ना, धनावेशों की संख्या घट रही है, इसका मतलब ये भी क्या है, अपचयन है। Is that clear everyone? तो ऑक्सीकरण क्या है, अपचयन क्या है, ये पॉइंट मुझे लगता है मेरे सारे प्यारे स्टूडेंट्स को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं जिसका आप लोग बहुत देर से सब्र के साथ वेट कर रहे हो कि भैया <clears throat> यहां पर एक दो पॉइंट और मैं यहां पर आप लोगों को पढ़ा देना चाह रहा हूं, नोट करके ये पॉइंट आप लोग जरूर कर लेना। ये बड़ा फैक्चुअल नोट है, बड़ी काम की चीज है कि कभी भी ऑक्सीकरण संख्या निकालने अगर आप जा रहे हो उससे पहले आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए। आप वेट कर रहे हो सर ऑक्सीडेशन नंबर निकालेंगे, मैं धीरे धीरे लेवल बढ़ाऊंगा ना भाई, मैं ईमानदारी से बता रहा हूं, ये रेडॉक्स रिएक्शन के जो भी दो लेक्चर तीन लेक्चर में ये पूरा चैप्टर हम लोग समेटेंगे, ठीक है, ज्यादा समय नहीं लगेगा, पर ये इतना इफेक्टिव है, इतना इफेक्टिव है कि डी एंड एफ ब्लॉक का जो हैवी हैवी कैलकुलेशन होता है ना, बड़ा बड़ा रिएक्शन बैलेंसिंग, मैं बिना पेन उठाए आप लोगों से करवाऊंगा। और तो और, और तो और रिएक्शन बैलेंसिंग में क्या होता है, लेफ्ट और राइट साइड चीजें दी रहती हैं, तब आप बैलेंस करने में फंसते हो। मैं आपका लेवल उस लेवल पर तक ले जाऊंगा कि राइट की चीजें ही नहीं रहेंगी, राइट की चीजें ही नहीं रहेंगी, खाली लेफ्ट में दिया रहेगा। लेफ्ट से राइट बनाओगे, उसके बाद खुद बैलेंस भी करोगे, मतलब अपने आप को मतलब परमात्मा जैसा फीलिंग आएगा फिर कि हम खुद ही कंपाउंड बना रहे हैं, हम खुद ही उसको बैलेंस कर रहे हैं, सृष्टि भी खुद रचेंगे और उसका संतुलन भी खुद स्थापित करेंगे। ठीक है, चलिए आइएगा, उस लेवल पे जाना है अपने को। फिर देखो कितने सारा चैप्टर इनऑर्गेनिक CHEMISTRY तो आपके मुट्ठी में आ जाएगा भाई। ठीक है, ऐसी मजाक नहीं करो, बस मेंटेन कर लो रेडॉक्स को जिस हिसाब से मैं कंटिन्यू करूंगा इसको। कैलकुलेशन ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर में जो भी नॉर्मल हमारे वातावरण के जितने भी पीरियोडिक टेबल के जितने एलिमेंट हैं जो किसी दूसरे से नहीं जुड़े हुए हैं, फ्री स्टेट में है, मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं, तो मुक्त अवस्था में उनका ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन नंबर क्या लेते हैं दोस्तों, जीरो लेते हैं। क्या लेते हैं, जीरो लेते हैं। और ऐसे मॉलिक्यूल्स या ऐसे कंपाउंड्स जो खुद के साथ बॉन्ड बनाए रहे, जैसे यहां पर हाइड्रोजन ने हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया। एक्चुअल में ऑक्सीकरण संख्या किसको निरूपित करती है, तो ये अमाउंट ऑफ चार्ज को निरूपित करती है, आवेशों की संख्या के बारे में बताता है। तो भैया यहां पर तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में कोई चार्ज एक्सचेंज हो ही नहीं रहा है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में कोई चार्ज एक्सचेंज हो ही नहीं रहा है। इसका मतलब क्या आप समझ गए, इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, जीरो है।
अब बात आती है एल्कली मेटल्स, मतलब कि क्षार धातुएं। क्षार धातुओं के बारे में आप हमेशा जान लेना, क्षार धातुएं चाहे किसी से भी कंपाउंड बना लें, क्षार धातुएं चाहे किसी से भी कंपाउंड बना लें, उनका ऑक्सीकरण अवस्था आप हमेशा क्या लोगे, प्लस वन ही लोगे। जैसे मान लीजिए मैंने के ओ टू बोल लिया, के टू ओ बोल लिया, के टू ओ टू बोल लिया, ये ऑक्सीजन के अलग अलग टाइप के ऑक्साइड हैं। इसमें आप हमेशा जान लेना कि ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण अवस्था बदलेगा, बट एल्कली मेटल्स का ऑक्सीडेशन स्टेट कभी नहीं बदलेगा। ये हमेशा पोटेशियम क्षार धातु का तत्व है, तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा क्या आएगा, प्लस वन आएगा। और इस पे बड़े सारे एक्सेप्शनल केस बनते हैं और इसके क्वेश्चन हमेशा कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, दिखाऊंगा मैं आगे चल के। अभी 2022 में भी आया है भाई नीट उट के पेपर में। चलिए आइए, 22 23 सब में आएगा, ठीक है, टेंशन नहीं लो, हर बार पूछता है, हालांकि अभी 2023 चल रहा है, ठीक। अल्कलाइन अर्थ मेटल मतलब क्षारीय मृदा धातु, उनका क्या होता है सर, प्लस टू होगा। उसके साथ कौन जुड़ा है नहीं जुड़ा है, अल्कली, अल्कलाइन अर्थ मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू ही लेना है। एल्यूमिनियम का प्लस थ्री लेते हैं, ऐसे ही टाइप का चलता है, जो भी उनकी, हम्म, जो वैलेंसी होती है ना उसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है, मेटल की वैलेंसी ऑक्सीडेशन स्टेट द्वारा रिप्रेजेंट की जाती है। अब ध्यान समझना, हमारा जो हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन पृथ्वी पर जनरली, जनरली क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर सर वन है, अगर हाइड्रोजन का अगर एटॉमिक नंबर वन है मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन त्याग सकता है तो प्लस वन भी बना सकता है, एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके दो करके अपना ऑक्टेट भी कंप्लीट कर सकता है। तो हाइड्रोजन के पास आप सबको पता है ड्यूल वैलेंसी है, प्लस भी है माइनस भी है, और इसीलिए हाइड्रोजन क्या करता है, ये हाइड्रोजन आवारा तत्व कहलाता है, क्योंकि ये प्लस वन के कारण क्षार धातुओं का भी तत्व बन जाता है, एल्कली मेटल्स भी बन जाता है, और माइनस वन होने के कारण हेलोजन का रोल प्ले करता है, तो दोनों करता है, इसलिए आवारा तत्व बोलते हैं। पीरियोडिक टेबल का आवारा आदमी है कौन, हाइड्रोजन। जनरली अर्थ पे, हमारे पृथ्वी पर hydrogen plus one oxidation state ज्यादातर रिप्रेजेंट करता है, ज्यादातर। बट अगर यही हाइड्रोजन एल्कली मेटल से जुड़ जाए, अल्कलाइन अर्थ मेटल से जुड़ जाए, तो वहां पर आपने पक्का पता कर लिया कि एल्कली मेटल हमेशा प्लस देगा, तो भी अगर ये प्लस दे रहा है तो इस बार हाइड्रोजन को क्या देना पड़ेगा। तो याद रखना, जब हाइड्रोजन अपने से ज्यादा पॉजिटिव धातुओं से जुड़ता है ना, पॉजिटिव मेटल से जुड़ता है, तब हाइड्रोजन पे माइनस वन चार्ज आता है दोस्तों। क्या चार्ज आता है, माइनस वन चार्ज आता है। तो हाइड्रोजन प्लस माइनस दोनों करेगा, बट कंडीशन अप्लाई है कि हाइड्रोजन केवल तभी नेगेटिव चार्ज शो करेगा जब वो अपने से ज्यादा पॉजिटिव मेटल्स के साथ बॉन्ड बनाए रहे, हाइड्राइड्स बनाए रहे। और ऑक्सीजन का जनरली आप लोग माइनस टू लेते हो, उसकी वैलेंसी, वैलेंसी के ऊपर मैं पहले से पढ़ाई करा चुका हूं। तो चलिए अब आगे बढ़ेंगे हम लोग।
सब छोटा छोटा टॉपिक रहता है, बड़ा काम का रहता है। चलिए अब आते हैं दोस्तों हम लोग कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चंस के लिए, मतलब कि हमारा ऑक्सीकरण संख्या निकालना है। याद रखना ऑक्सीडेशन नंबर और ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब ऑक्सीकरण संख्या और ऑक्सीकरण अवस्था दोनों ना बहुत हद तक तो किताबों में सेम ले लिया जाता है, पर थोड़ा सा अंतर है। ऑक्सीकरण अवस्था किसी एक तत्व का लिया जाता है। अब जैसे मान लो, जैसे मान लो यहाँ पर दो तत्व हैं, क्या है, दो तत्व हैं, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट लूंगा ना तो वो एक एलिमेंट का लिया जाएगा, एक क्रोमियम का लिया जाएगा। और ऑक्सीकरण नंबर जो होता है ना, ऑक्सीकरण संख्या, ऑक्सीडेशन नंबर, वो टोटल चार्ज को रिप्रेजेंट करता है, वो टोटल चार्ज को रिप्रेजेंट करता है। बट किताबों में ये बात हमको नहीं सिखाई जाती है, वो सीधे oxidation state, oxidation number NCERT ने बोल दिया सब सेम ले रहे हैं, ले सेम, किताब जो बोलता है वो तो सही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बट मैंने आपको एडिशनल नॉलेज के तौर पे ये बातें बता रखी हैं। एक समय ऐसा आएगा जहां पर वो काम आएगा, तो वहां के लिए अपने को तैयार रहना है। चलेंगे दोस्तों, अब यहां पर सवाल हम लोग बनाते हैं। आपको सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट लाना है, तो भैया हाइड्रोजन जनरली क्या शो करता है बताओ, प्लस वन। ऐसे कितने हाइड्रोजन है सर, दो हैं। प्लस सल्फर का आप एक्स मान लो, इक्वल करना पड़ता है जो भी इसके ऊपर आवेश आया है, तो फिलहाल तो ये उदासीन है इसलिए आवेश क्या हो गया, जीरो हो गया। तो ये हो जाएगा sir plus two plus x equals to zero. तो एक्स की वैल्यू मतलब कि सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया सर, यहाँ का प्लस टू उधर जाके क्या हो गया, माइनस टू। यही है बस ऑक्सीडेशन स्टेट, मैथमेटिकली कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों आपको फिर से सल्फर का लाना है। याद रखेंगे किसी भी यौगिक में ऑक्सीकरण अवस्था अगर आपको ना दिया जाए तो हमेशा ऑक्सीडेशन स्टेट एक तत्व का आता है। अगर ऐसा मार्किंग करके दे दिया जाए कि चलो इसका निकालो तो अच्छी बात है। अगर मार्किंग ना किया जाए, मार्किंग ना किया जाए, जनरली क्वेश्चन आता है तो मार्किंग करके आता है, बोल देता है कि के एम एन ओ फोर में एम एन की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होगी, आपसे ऐसा सवाल आएगा। बट अगर नहीं पूछा है ऐसा, आपसे बस इतना पूछा है कि एम एन ओ फोर में ऑक्सीकरण अवस्था बताओ, तो याद रखना हमेशा सेंटर एटम का लिया जाता है। किसका लिया जाता है? ऑक्सीकरण स्टेट, संकरण, हाइब्रिडाइजेशन हमेशा सेंटर एटम पे काम करता है। और सेंटर एटम कौन होता है, पहले भी पढ़ा चुका हूं केमिकल बॉन्डिंग में। सेंटर एटम होता है जो भार में बड़ा हो, संख्या में कम हो, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर या कोवैलेंसी उसकी ज्यादा हो। तो भैया भार संख्या में कम, तो यहां पर ऑक्सीजन तो पहली फुर्सत से बाहर है, इन दोनों के बीच में ड्रॉ हो गया। और किसका एटॉमिक मास ज्यादा है, तो इसका एटॉमिक मास से एमएन के एटॉमिक मास ऑब्वियस सी बात है बहुत ज्यादा है, इसलिए एमएन बन गया सेंटर एटम। ठीक है, तो सेंटर एटम के नीचे मार्किंग नहीं किया गया है तो आपको खुद से सेंटर एटम कैसे लेना है वो आपको आता है, केमिकल बॉन्डिंग में आपने पढ़ रखा है, मेरे वीडियोस को आपने देखा हुआ है, तो आप आराम से सेंटर एटम को पिक कर लेना। ओके चलो दोस्तों, यहां पर देखो प्लस वन है, कितने एटम है अभी, दो है, प्लस सल्फर जिसका लेना है उसका एक्स ले लो, अननोन एक नंबर, प्लस फोर टाइम एक ऑक्सीजन का कितना होता है सर, माइनस टू, इक्वेट करूंगा जीरो से, तो ये हो गया मेरे प्यारे साथियों plus two plus x plus minus multiply करके माइनस एट हो गया जीरो। तो आप पा रहे हो sir x plus two minus eight कितना sir, minus six equal to zero. तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है सर, प्लस सिक्स आ रही है। एक्स की वैल्यू प्लस सिक्स। याद रखना जो ऑक्सीडेशन नंबर आता है ना वो किसी भी तत्व की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट उसके वैलेंसी के बराबर आती है, उसकी अधिकतम संयोजकता के मैक्सिमम वैलेंसी के बराबर आती है। प्लस सिक्स सल्फर कभी भी प्लस सिक्स के ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि टू एट सिक्स सोलह एटॉमिक नंबर है, तो उसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी कितनी है सर, छह है। सात कभी सल्फर के लिए आ ही नहीं सकता, आ रहा है मतलब आप गलत बना रहे हो, ठीक है। चलो इधर आ जाओ, के एम एन ओ फोर के लिए आ जाओ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछता है। ये पोटेशियम परमैंगनेट है और ये पोटेशियम डाइक्रोमेट है, इनके सवाल बड़े पूछे जाते हैं। कारण ये है क्योंकि ये लैब में भी बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे हाई ऑक्सीडेशन स्टेट रिप्रेजेंट करने वाले कंपाउंड है ये। तो के का कितना लेंगे दोस्तों, के का अपन ले लेंगे सर, मैंने अभी भी बोला एल्कली मेटल्स है तो प्लस वन ही लेना है। कितना पोटेशियम है, एक, तो एक में एक का मल्टीप्लाई करने से भी वही रह जाएगा। एम एन का एक्स ले लिया, ऑक्सीजन का माइनस टू होता है, इस बार चार ऑक्सीजन है, इक्वल टू क्या करोगे जीरो, क्योंकि कोई भी आवेश इसके ऊपर दिख ही नहीं रहा है, कोई चार्ज तो आया नहीं। तो this is plus one plus of x minus eight equal to zero, तो x minus seven equal to zero, x की वैल्यू कितनी आ गई मेरे प्यारे साथियों, प्लस सेवन आ गई, और यही आप लोग का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया। आया बात समझ में? अब चलो इधर आओ, इसके लिए लो पोटेशियम का प्लस वन लेता हूं, इस बार कितने आदमी थे सर, दो आदमी थे, है ना जी। प्लस क्रोमियम का एक्स लूंगा, कितने आदमी है सर, दो है, तो दो का गुणा कराना पड़ेगा। प्लस ऑक्सीजन का कितना लेते हैं सर, माइनस टू, अरे कितने ऑक्सीजन सर, सात है, इक्वल टू जीरो, क्योंकि ऊपर कोई चार्ज तो दिख नहीं रहा। तो यहां से सॉल्व करूंगा मैथमेटिकली, तो plus two plus two x minus fourteen equal to zero, अरे प्लस माइनस मल्टीप्लाई करके माइनस होता है, सात दूना चौदह, तो two x plus two minus fourteen क्या बचा, minus twelve equal to zero, तो टू एक्स इक्वल्स टू मेरे प्यारे साथियों कितना आ गया है, प्लस ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, plus twelve divided by two कर देना, प्लस सिक्स आएगा। कितना आएगा, प्लस सिक्स। अब ध्यान समझो, यही चीज मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा था। अगर आपसे पूछा जाए इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आया, ये जो आया है ना प्लस सिक्स, ये एक क्रोमियम का चार्ज है ना, एक क्रोमियम का चार्ज कितना है प्लस सिक्स, तो ये है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट, क्या है, ऑक्सीकरण अवस्था। बट अगर मैं कुल चार्ज पूछता, टोटल चार्ज कितना आता, तो आप तत्काल प्रभाव से समझ पाते कि सर टोटल चार्ज में तो दो क्रोमियम है, तो एक का प्लस सिक्स तो दो का प्लस ट्वेल्व, वो उसकी ऑक्सीकरण संख्या है। बट हाँ, हम ऑब्वियस सी बात है ऑक्सीडेशन स्टेट को ही ऑक्सीकरण संख्या मानते आए हैं, एनसीईआरटी में वही चलता है, तो आप भी उसी को मान के चलना। बट मैंने ये चीज़ें आपको क्लियर करा दी कि ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब ऑक्सीकरण अवस्था और ऑक्सीडेशन नंबर मतलब ऑक्सीकरण संख्या दोनों थोड़ा सा अलग है। ऑक्सीडेशन स्टेट एक, एक एटम का चार्ज है जो कि प्लस सिक्स, ऑक्सीडेशन नंबर कुल आवेश है तो कुल आवेश तो प्लस ट्वेल्व आने वाला है। ठीक, चलिए आगे बढ़े दोस्तों, और भी कुछ कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं। तो अब थोड़ा स्पीड बढ़ा रहे हैं हम लोग वीडियोस की ताकि आप लोग को जल्दी जल्दी चीजें कंप्लीट हो। चलो नाइट्रोजन का ही लाना पड़ेगा, इसका एक्स ले लिया। इस बार आयनिक फॉर्म में क्वेश्चन दिया है तो ध्यान से समझिए, कभी भी आयनिक फॉर्म में क्वेश्चन दे, चाहे माइनस लगे रहे चाहे प्लस लगे रहे, मैं धीरे धीरे लेवल बढ़ा रहा हूँ ना। पहले न्यूट्रल कंपाउंड देख लिए, अब आयनिक कंपाउंड आएगा, फिर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड आएंगे, फिर अपवाद भी आएंगे, एक्सेप्शन भी आएंगे। तो सब्र के साथ पूरा वीडियो देखना है, मैं पहले भी बोल चुका हूँ। यहाँ पर जो भी चार्ज आता है ना दोस्तों, आप उससे कोरिलेट कराते हो। तो ये हो जाएगा x minus six equal to minus one, x equals to हो जाएगा माइनस वन, इधर का माइनस सिक्स उधर जाके प्लस सिक्स हो गया। तो यहाँ पर नाइट्रोजन परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था का मान कितना आ गया सर, प्लस फाइव आया। कितना आया सर, प्लस फाइव। ऐसे ही अब आप इसका निकाल पाओगे क्रोमियम का कितना होता है, क्रोमियम का जिसका निकालना है उसका एक्स ले लिया, ऐसे दो क्रोमियम है तो टू का मल्टीप्लाई करा दिया, प्लस ऑक्सीजन का माइनस टू होता है और कितने ऑक्सीजन है सर, सात, इक्वल कितना, माइनस टू। तो ये हो गया two x minus fourteen equals to minus two, तो two x equals to minus two plus fourteen, जिसकी वैल्यू प्लस ट्वेल्व आएगी, तो x की वैल्यू हो जाएगी मेरे प्यारे साथियों plus twelve divided by two बोले तो प्लस सिक्स। ये आ गया आपका ऑक्सीकरण अवस्था। ठीक है, समझ में आ रहा है? बिल्कुल नॉर्मल मैथमेटिक्स यूज करना है, आराम से बनता है। चलो अगला सवाल, फॉस्फेट आयन दिया हुआ है भाई, इसका लेना है, क्या लोगे, x प्लस ऑक्सीजन का कितना, दो, कितने ऑक्सीजन है, चार, चार का गुणा इक्वेट करूंगा इस पीयर पे, सॉरी इसके ऊपर क्या चार्ज है, माइनस थ्री, जो भी चार्ज दिया रहा है आपको उसी से इक्वेट कराना है। तो मेरे प्यारे साथियों ये हो जाएगा x minus eight equals to minus three, तो x की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस थ्री प्लस एट, तो x की वैल्यू हो जाएगी प्यारे साथियों प्लस फाइव। मैंने हमेशा बोला है ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है ना, याद रखेंगे हमेशा, ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है या ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो हमेशा छोटी होगी या बराबर होगी मैक्सिमम वैलेंसी के, मैक्सिमम वैलेंसी या कोवैलेंसी के। ये पॉइंट आप एकदम दिमाग में कंठस्थ करके रखेंगे भाई, ठीक है।
जैसे यहाँ पर फास्फोरस की एटॉमिक नंबर पंद्रह है तो टू एट फाइव मैक्सिमम कोवैलेंसी कितनी आई सर? पांच आई, तो उसके बराबर ही आ सकता है या उससे छोटा आएगा। अब छोटा कब आएगा दिखाऊंगा मैं आगे, मैं बोल रहा हूं ना धीरे धीरे लेवल उठेगा। चलो अगला देखो, यहाँ पर x ले लिया प्लस हाइड्रोजन का क्या लूंगा, प्लस वन इंटू फोर। क्यों प्लस वन लिया? क्योंकि हाइड्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़ा है, तो खुद पॉजिटिव रखेगा और नाइट्रोजन नेगेटिव रखेगा। अरे दो अपोजिट लोग रहेंगे तभी तो बॉन्डिंग होगी ना, है ना जी। इक्वल्स टू क्या हो जाता है, प्लस वन। तो x plus four equals to plus one, तो x equal to plus one minus four. Nitrogen का ऑक्सीकरण अवस्था इस बार कितना आ गया सर, माइनस थ्री आ गया, ठीक है। तो आयनिक कंपाउंड में भी आप ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे लाएंगे ये भी मुझे लगता है अब आराम से आपको क्लियर हो चुका होगा। धीरे धीरे लेवल और बढ़ाएंगे हम लोग। इधर मैंने बड़े सारे और क्वेश्चन दे रखे हैं, मुझे लगता है अब आप लोग इसका आराम से ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर हमारा डाइजो सॉरी एजाइड आयन है, तो नाइट्रोजन का एक्स मान लो भैया कितने नाइट्रोजन है, तीन, इक्वल करो किससे, माइनस वन से, जो चार्ज है उसके ऊपर। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन बाई थ्री आ गई। यही बात तो मैं आपको बता रहा था कि ऑक्सीकरण संख्या जो होती है ना, पॉजिटिव भी हो सकती है। इधर देखो सब में क्या आ रहा है, पॉजिटिव भी आ रहा है, नेगेटिव भी आ सकता है। कई बार पॉजिटिव आता है, कई बार नेगेटिव आता है, कई बार फ्रैक्शन में भी आ सकता है। फ्रैक्शन में है ना, दशमलव में आ रहा है, zero point minus zero point three three इसका आंसर आ रहा है, तो फ्रैक्शन में भी पॉसिबल हो सकता है, ठीक। चलो इसको देखो, इसका लिया कार्बन का एक्स, तीन कार्बन है, प्लस हाइड्रोजन का प्लस वन होता है सर, ऐसे आठ हाइड्रोजन है, इक्वल टू जीरो। अच्छा कोई आदमी सुरमा नेपाली नहीं बनेगा भाई कि सर प्लस फाइव को अपन फाइव लिख देते हैं। अरे CHEMISTRY पढ़ रहे हो, गणित नहीं पढ़ रहे हो। यहाँ का प्लस का सिंबल छूटा ना, मतलब सीधे जीरो देगा आपका टीचर आपको। क्यों? क्योंकि CHEMISTRY है ना ये, यहाँ प्लस और माइनस के अपने मायने हैं। प्लस ये बता रहा है कि फास्फोरस यहाँ पर डोनर का रोल प्ले कर रहा है, माइनस ये बता रहा है कि नाइट्रोजन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का काम कर रहा है, एक्सेप्टर बना बैठा है। तो ये प्लस और माइनस उसका प्रकृति बताता है, उसका नेचर बताता है। आप तो जानते हो मैथ से प्लस फाइव बोल लो, फाइव बोल लो, एक ही चीज है। तो यहाँ पर प्लस गायब कर दो, गायब ना कर दो, आपका मार्क्स गायब कर देगा वो, ठीक है। चलिए, तो प्लस माइनस जैसा लिख रहा हूं ना मैं, वैसा आपको भी लिखना है दोस्तों, ठीक है। इक्वल टू जीरो, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा माइनस एट और ये तीन नीचे चले गया, तो फाइनली आपको ऑक्सीडेशन स्टेट कितना मिल गया है sir, minus eight by three, ठीक है। फ्रैक्शन में आ रहा है, बिल्कुल आ सकता है ऑक्सीडेशन स्टेट फ्रैक्शन में। कैल्शियम कार्बोनेट है, सीधे सीधे निकाल सकते हो। कार्बोनेट आयन पे जनरली माइनस टू चार्ज आता है, है ना, और कैल्शियम पे क्या आता है, प्लस टू। इससे वैलेंसी में बहुत प्यार से सिखाया हूं मैं, तो प्लस टू हो गया आंसर ऐसे ही। बट चलो फिर भी एक्स प्लस कार्बन का क्या लोगे सर, प्लस फोर लोगे, और ऑक्सीजन का क्या लोगे सर, माइनस टू लोगे, इंटू क्या करना पड़ेगा, three times equal to zero. अभी भी सॉल्व करोगे ये plus four minus six equal to zero, तो x minus two equal to zero, x की वैल्यू प्लस टू आ गई, यही उसका क्या हो गया आपका ऑक्सीकरण अवस्था हो गया। नाइट्रिक एसिड में ऑब्वियसली बात है सेंटर एटम आपको नाइट्रोजन चुनना पड़ेगा अगर कुछ नहीं दिया है तो। अब इसके लिए x प्लस, एक मिनट एक मिनट, हाइड्रोजन का तो प्लस वन है, plus x plus minus two into three equal to zero. अब ये सब काम मुझे भी पता है, अब थोड़ा सा अब आप लोग बोर हो रहे होगे, क्यों? क्योंकि ये सब तो बहुत नॉर्मल कैलकुलेशन वाला पार्ट है, बट बोर मत हो भाई। अभी देखो कहानी में एक से एक ट्विस्ट लाऊंगा ना तो फिर दिमाग के परकच्छे उड़ेंगे फिर, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, प्लस फाइव, यही आपका क्या आ गया, ऑक्सीडेशन स्टेट आ गया। सिंपल है, इन दोनों का अब आप लोग ला सकोगे आराम आराम से। चलो इन दोनों का चलो ला ही देते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड, अच्छा देखो जिसका भी ऑक्सीडेशन स्टेट आपको plus four plus five three से ज्यादा दिख रहा है वो एसिडिक है, तो ऑक्सीकरण अवस्था से ही आप लोग उसका व्यवहार भी बता सकते हो। अरे इसका ये एसिडिक कंपाउंड है, नाम ही है नाइट्रिक एसिड, ये आपका नॉर्मल आपका न्यूट्रल कंपाउंड या बेसिक कंपाउंड में लिया जाएगा। सिमिलरली कार्बन डाइऑक्साइड है, x प्लस एक ऑक्सीजन का माइनस टू और कितने आदमी है तो दो, तो दो का गुणा हो गया, तो भैया यहाँ पर ये क्या हो गया, x equals to plus four. तो भैया कार्बन डाइऑक्साइड की प्रवृत्ति अगर कोई आपसे पूछ दे अम्लीय होती है कि क्षारीय होती है, तो ऑक्सीकरण संख्या प्लस थ्री से ज़्यादा है, इसलिए आप समझिए प्लस थ्री प्लस फोर से ज़्यादा होने पे अम्लीय व्यवहार पाया जाता है। क्रोमियम ट्राइऑक्साइड है, चलिए बताइए एसिडिक आएगा कि बेसिक आएगा, तो भैया ये x plus three times of minus two equal to zero, तो x minus six equal to zero. Chromium का ऑक्सीकरण अवस्था प्लस सिक्स आया है, जो चीख चीख कर ये बात दुनिया को बता रहा है कि ये कैसा कंपाउंड है, एसिडिक है, अम्लीय है, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे यूज करेंगे, आगे चल के मैं बताऊंगा कि ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट कैसे लिया जाता है, ठीक है, आज ही ये क्लास में होगा। अब मैंने और भी क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। अब मेरे प्यारे साथियों, अब आप यहाँ के जो क्वेश्चन होंगे थोड़े बहुत आप लोग को ट्रिकी दिख सकते हैं, तो आराम से बनाना है। ओ एफ टू है, इस बार आप लोग ध्यान से समझेंगे, ऑक्सीजन पे हमेशा माइनस टू आता है, ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है। मैंने हमेशा बोला कि कभी भी कोई भी एक कंपाउंड बनता है तो हमेशा अपोजिट नेचर के लोगों को आना पड़ेगा। जैसे मान लो एक बेबी को बर्थ करना है तो एक मेल और एक फीमेल को आना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप समझ पा रहे हो कि कोई भी जो प्रोडक्ट बनाना है तो उसमें एक पॉजिटिव आएगा, एक नेगेटिव आएगा, दोनों का कॉम्बिनेशन होगा तो फिर बनता है कंपाउंड। तो अगर ये कंपाउंड बना है, इसमें मतलब एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, आपको पता है दोनों ही नेगेटिव एलिमेंट है, ऑक्सीजन भी और फ्लोरीन भी, तो अपन किसको नेगेटिव और किसको पॉजिटिव का दर्जा देंगे? तो प्यारे साथियों यहां पर आप लोग चेक करेंगे कौन ज्यादा नेगेटिव है, वो अपना चार्ज रखेगा। तो ज्यादा नेगेटिव फ्लोरीन है, ऑक्सीजन से ज्यादा नेगेटिव है, पूरे पीरियोडिक टेबल का रैंक वन नेगेटिव एलिमेंट है।
और oxygen rank two negative element विद्युत ऋणी तत्व की श्रेणी में आता है। तो अब आप समझ पा रहे हैं कि फ्लोरीनवा जो है ना, ये माइनस रखेगा तो अब स्वाभाविक सी बात है ऑक्सीजन का प्लस होगा तभी तो कंपाउंड बना होगा ना, क्योंकि माइनस माइनस हमेशा एक दूसरे को रिपेल करते हैं ना, प्रतिकर्षित करते, प्लस प्लस वाले भी हमेशा रिपेल करते। कभी भी अट्रैक्शन होके कंपाउंड बनेगा तो एक पॉजिटिव को और एक नेगेटिव को आना पड़ता है, ठीक है। आपको पता है दोनों नेगेटिव है, फिर भी हम इसको पॉजिटिव लेंगे तो एक्स प्लस फ्लोरीन का माइनस वन होता है, कितने फ्लोरीन है, दो, इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर अब आप समझ पा रहे हैं मेरे प्यारे साथियों कि ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट इस बार कितना आया, प्लस टू आया। हर बार माइनस टू आया, कसम खा के मत बैठ जाना, देखना पड़ेगा। कंपाउंड के साथ एक ही तत्व की ऑक्सीकरण अवस्था बार बार बदलते हैं, अलग अलग कंपाउंड के हिसाब से ये एडजस्ट होता है, ठीक है। फॉस्फोरिक एसिड है तो ये तो बबुआ टाइप का क्वेश्चन है, इसका प्लस वन ले लिया, ऐसे तीन है, plus x plus of minus two times of four equal to zero, तो ये हो गया plus three plus x minus eight equal to zero, x minus five equal to zero, तो एक्स की वैल्यू प्लस फाइव आई है, बच्चे बच्चे को ये बात पता है, ठीक है। C R O five, very important question, very very important question. ऐसा हिंदुस्तान का कोई बड़ा एग्जाम नहीं हुआ है जिसमें ये सवाल रिपीट ना किया गया हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्यों? क्योंकि भैया लाओ तो चलो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट, तो मैं सी आर का एक्स ले लिया सर मैथमेटिकली, प्लस ऑक्सीजन का सर माइनस टू होता है, यहाँ पर कितने ऑक्सीजन है पांच, इक्वल टू क्या कर दिया जीरो, तो this is x minus ten equal to zero, तो एक्स की वैल्यू मेरे प्यारे साथियों कितनी ले ली गई, टेन ले ली गई। तो अब आप समझ गए कि आपका ऑक्सीकरण अवस्था कितना आया है, दस आया है। तत्काल प्रभाव से आप एक बात याद रखना, जब भी ऑक्सीकरण स्टेट दस आया है ना, ये रॉन्ग है। ये क्या है सर, रॉन्ग है। अब आप सोचेंगे सर हम लोग तो सब कुछ सही सही सेट किए हैं, कैसे गलत हो गया? अभी अभी आप जैसा मैथमेटिकल ऑपरेशन बता रहे थे हम तो पूरा वैसे ही गए, गलत कैसे बोल दे रहे हो? तो मैं यही बोलूंगा ना, गणित नहीं है ये, रसायन शास्त्र है, ठीक है। CHEMISTRY पढ़ रहे हो आप, हर जगह गणित नहीं ठेलते रहना है, नहीं तो फिर गड़बड़ा जाएगा मामला। भैया आपको ऑक्सीडेशन स्टेट लाना है, आप जो मैथमेटिकल प्रोसेस यूज कर रहे हो वेल एंड गुड है, कोई दिक्कत नहीं है। बट कई बार ऐसी चीजें होंगी कि आपको मैथमेटिकल ऑपरेशन से सही रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमेशा याद रखना, नोट करके पॉइंट याद रखना कि ऑक्सीडेशन स्टेट चाहे किसी भी एलिमेंट का आप ले रहे हो पूरे पृथ्वी पर, ऑक्सीडेशन स्टेट कभी भी कभी भी बड़ा नहीं हो सकता उसके ऑक्टेट नंबर मतलब प्लस एट से। ऑक्सीडेशन स्टेट कभी भी प्लस एट से क्या लेना है, बड़ा नहीं लेना है। ऑक्टेट रूल को इनवैलिडेट नहीं करेगा, क्योंकि आपको पता है कोई भी जो ऑक्सीकरण अवस्था होता है वो उसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी के बराबर हो सकता है। और ऑक्टेट रूल कहता है कि किसी भी एलिमेंट का, जितने भी पीरियोडिक टेबल के एलिमेंट है, उन सभी की मैक्सिमम कोवेलेंसी प्लस एट ही जाती है। ये कहाँ प्लस टेन बना दिया भाई? ये प्लस टेन बनाया मतलब गलत बनाया है। तो मैथमेटिकली जो आपने सॉल्व किया वो गलत है, बिल्कुल गलत है। इसीलिए आप लोग को स्ट्रक्चर ट्रेसिंग पे ध्यान देना पड़ेगा। और इसीलिए जब मैंने आप लोग को केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर कराया, मैंने कम से कम आपको वहां पे सैकड़ों स्ट्रक्चर्स कराए होंगे। अब मैं गिनती तो नहीं है, बट आप भी जो भी पढ़े होंगे लेक्चर, बहुत सारे स्ट्रक्चर ट्रेसिंग पे हमने काम किया है। आज वही काम आएगा। सी आर ओ फाइव है, इतना तो मैं समझ रहा हूं कि सी आर जो है ना एटॉमिक नंबर चौबीस है, ठीक है, तो इसका सारे बच्चों को पता है ए आर होता है four S one three D five, exception case रहता है ना, अर्धपूरित वाला, हाफ फील्ड वाला, हाई, हाईली स्टेबल। तो एक बात आप समझ गए सर, क्या समझे कि सर जो हमारा सी आर है उसके पास छह इलेक्ट्रॉन बनाने की कैपेसिटी है, छह बॉन्ड बनाने की, इसके साथ एक और पांच इसके साथ, है ना भाई। दिखा दूं क्या, सी आर के पास हमारे ए एस में एक खाली है और पांच डी के खाली है, तो इस तरीके से ये कितने बॉन्ड बना सकेगा सर? एस में तो एक ही इलेक्ट्रॉन है ना, तो पेयरिंग में पार्टिसिपेट करेगा ना, एक और दूसरे का इलेक्ट्रॉन आके पेयरिंग में पार्टिसिपेशन करेगा, तो सी आर छह बॉन्ड बना सकता है। ये बात अब आप लोगों को क्लियर हो रही है। कैसे बनेगा तो ध्यान समझेंगे कैसे बनेगा। सी आर आके बैठ जाएगा बीच में, बिकॉज ऑक्सी कंपाउंड है, ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, तो एक तो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन तो हर हाल में लगेगा ही लगेगा, एक तो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगेगा ही लगेगा। ऑक्सीजन कितने बॉन्ड बनाते हैं? दो। क्रोमियम कितने बॉन्ड बना सकता था? छह, जिसमें से दो खत्म हो चुके हैं, बचे हैं चार। तो ऐसे ऐसे आप ओपन कर दोगे ये चार, ठीक है। अब उनमें भी आप समझ पा रहे हो, यहां एक ऑक्सीजन जोड़ दिया, यहां एक ऑक्सीजन जोड़ दिया, यहां एक ऑक्सीजन जोड़ दिया, यहां एक ऑक्सीजन जोड़ दिया। क्रोमियम के चार के चार तो कंप्लीट हो चुके हैं सर, वेरी गुड। बट अभी ऑक्सीजन के दो नहीं कंप्लीट हुए ना, ऑक्सीजन भी तो दो बॉन्ड बनाएगा अपने आप में। तो ये लोग क्या करेंगे सर, ये लोग ना आपस में ही बॉन्ड बना लेंगे। ये क्या करेंगे सर, आपस में ही बॉन्ड बना लेंगे ऐसा। शायद ये आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा होगा, है ना। चलो कोई दूसरा कलर चूज कर लेते हैं, चलो पिंक ही यूज कर लेते हैं। तो ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन क्या हुए, आपस में ही बॉन्ड बना लिए। तो ये जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर दिखता है दोस्तों, ये स्ट्रक्चर है बटरफ्लाई स्ट्रक्चर। क्या है सर? बटरफ्लाई स्ट्रक्चर। इसको हम लोग ब्लू बटरफ्लाई के नाम से जानते हैं। बटरफ्लाई समझ रहे हो, तितली। तो तितली कैसे दिखती है? तितली का ये पंख हो गया और ये सामने उसका मुंडी है ना, तो दिस इज नीले कलर में आता है, इसलिए इसको नाम देते हैं ब्लू बटरफ्लाई। तो याद रखना क्रोमियम जनरली थोड़ा सा ग्रीनिश या थोड़ा सा ब्लू कलर के कंपाउंड्स को बनाता है, ब्लू बटरफ्लाई कहा जाता है। नीला कलर का सुंदर सा तितली बनता है। अब जाके लैब में देखते मत रहना, बॉन्ड थोड़ा भी दिखेगा आपको। <laughs> चलो अब ऑक्सीडेशन स्टेट लाओ। तो मैंने केमिकल बॉन्डिंग में ये सब सिखाया है आप लोग को दोस्तों कि अब अगर ऑक्सीडेशन स्टेट ला रहे हो तो ये वाला ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ा है, इसलिए एक पे माइनस और एक पे प्लस, क्योंकि कोई भी बॉन्ड जब टूटता है ना, ये बॉन्ड अगर तोड़ रहे हो तो एक पे माइनस आता है और एक पे क्या आता है सर, प्लस ही तो आता है। बट ये डबल बॉन्ड से जुड़ा है तो ऑक्सीजन नेगेटिव रह गया तो माइनस टू करके यहाँ क्या छोड़ गया सर, प्लस टू। अब इस ऑक्सीजन से देखो तो ये ऑक्सीजन पे क्या चार्ज आएगा सर, इस पे जाएगा माइनस वन, तो यहाँ छोड़ेगा प्लस वन। सिमिलरली ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है ना माइनस वन, तो सर प्लस वन। ये भी सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है minus one, sir plus one. ये भी सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है minus one, sir plus one. अब टोटल काउंट कर लो तो plus two plus one three four five six. तो इस बार इस कंपाउंड का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है, जो कि उसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी को भी सेटिस्फाइड कर दे रहा है। तो ये सही है कि ये सही है? तो सर ये सही है। क्या है? ये सही है। तो यही बात अब आप लोग को समझना है कि हर बार हर बार खाली गणित लगा देने से CHEMISTRY का काम नहीं चलने वाला है। आपको स्ट्रक्चर ट्रेसिंग आनी चाहिए। और केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर में मैंने बहुत हार्ड वर्क करवाया है स्ट्रक्चर को ट्रेस करने पे, क्योंकि वो समाधान है। मैं बार बार बोलता हूं ना, मैं कल क्या पढ़ाऊंगा उसकी रणनीति में पहले तैयार किए रहता हूं। आज अगर स्ट्रक्चर ट्रेसिंग नहीं आता, ये कंपाउंड भी वहां पर कराया गया होगा, तो आज ये आप लोग का ऑक्सीडेशन स्टेट सही नहीं हुए रहता। ठीक है, अब चलो H two O two hydrogen peroxide है, नॉर्मली ला सकते हो या स्ट्रक्चर से भी ला सकते हो, ऑक्सीजन बीच में आ जाएगा, यहां भी ऑक्सीजन एक एक हाइड्रोजन से जुड़ गया, दोनों में बढ़ गया। ऑक्सीजन बनाता कितने बॉन्ड है सर, दो बॉन्ड, तो बन गया आपस में। ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच के बॉन्ड को हमेशा याद रखना पर ऑक्साइड बॉन्ड बोलते हैं। क्या नाम देते हैं? पर ऑक्साइड बॉन्ड। तो क्या ब्लू बटरफ्लाई में भी पर ऑक्साइड बॉन्ड आया सर? बिल्कुल आया। जो पिंक वाला जो बॉन्ड दिख रहा है ना सर, ये जो पिंक वाला आपको बॉन्ड दिख रहा है सर, ये पर ऑक्साइड बॉन्ड है, क्योंकि दो एक ऑक्सीजन एटम के बीच का बॉन्ड है, तो ये पर ऑक्साइड बॉन्ड है। तो कई बार इसके ऊपर भी सवाल पूछा जाता है, जैसे सी आर ओ फाइव में किस टाइप का कंपाउंड है, तो आयनिक बॉन्ड तो बन ही रहा है क्योंकि क्रोमियम एक पॉजिटिव मेटल है, ऑक्सीजन नेगेटिव है, तो इनके बीच का प्लस माइनस के बीच का बॉन्ड, ये जितने व्हाइट बॉन्ड दिख रहे हैं सब आयनिक बॉन्ड है। डबल बॉन्ड दिख रहा है, डबल बॉन्ड मतलब कोवलेंट बॉन्ड, क्योंकि हर मल्टीपल बॉन्ड कोवलेंट बॉन्ड होता है, सहसंयोजी बंध होता है, और परऑक्साइड बॉन्ड भी आ रहा है, तो इस यौगिक में कोवलेंट, सहसंयोजी, परऑक्साइड और आयनिक तीनों टाइप के ही बॉन्ड मिलते हैं। एसिडिक नेचर है कि बेसिक नेचर है? ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स आ गया सर, एसिडिक नेचर का है। कलर क्या है सर? ब्लू कलर का है। सब कुछ क्लियर कर दे रहा है स्ट्रक्चर, इसलिए तो खूबसूरत चीज है ना, सब क्लियर करके देता है। अब बताओ इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा? किसी एक ऑक्सीजन का लेना है क्योंकि सिमेट्रिकल कंपाउंड है ना बिल्कुल, तो इसका अगर सर प्लस वन ले रहे हो तो ऑक्सीजन का माइनस वन होगा, बात खत्म।
तो परऑक्साइड में याद रखना, परऑक्साइड लिंकेज जब भी आता है तब ऑक्सीडेशन स्टेट ऑक्सीजन का कितना आएगा, माइनस वन आएगा। नहीं भरोसा है, सॉल्व करके देख लो, plus two plus two x equal to zero, तो two x equal to minus two x equal to minus one, कहानी खत्म। Is that clear everyone? तो अब धीरे धीरे आप लोग को अब मजा आ रहा होगा, लेवल हमारा राइज अप हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है? शुरू शुरू में बोर लग रहा होगा, समझता हूं मैं। अब ये देखो बड़े बड़े क्वेश्चन, इनको ऑलरेडी मैंने आप लोगों को केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर में करा रखा है, फिर भी करा देता हूं। सल्फर है, मैथमेटिकली कैलकुलेट करो, क्या आ रहा है, plus one into two plus of S plus minus two into five equal to कितना, जीरो। तो ये हो जाएगा sir plus two plus x minus ten equal to zero, x minus eight equal to zero, x की वैल्यू आ गई सर प्लस एट। क्या ये सही है कि ये गलत है? तो मेरे प्यारे साथियों, बहुत प्यार से मैं कहना चाहूँगा कि ये वाला भी गलत है, रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी अभी आप लोग को पढ़ा रखा था कि कभी भी जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो हमेशा छोटा होता है या बराबर होता है मैक्सिमम कोवैलेंसी के, कोवैलेंसी या ग्रुप नंबर के, या ग्रुप नंबर के वर्ग संख्या से हमेशा क्या होता है, छोटा होता है। कभी भी ग्रुप नंबर से वो ज्यादा नहीं हो सकता। सल्फर आप सब लोगों को पता है सिक्स ए ग्रुप का मेंबर है, तो उसकी, अ, मैक्सिमम जो हमारा ऑक्सीडेशन स्टेट आ सकता था वो छह आ सकता था, यहां ससुरा आठ ला रहा है, विच इज नॉट करेक्ट। तो इसलिए अब क्या करना पड़ेगा, जब भी सवाल फंसता है तब आपको स्ट्रक्चर बनाना पड़ता है। स्ट्रक्चर देखना कितना खूबसूरती से जवाब देगा। ये देखो सल्फर आ गया बीच में, ठीक। अब पांच ऑक्सीजन है, दो हाइड्रोजन है। कभी भी याद रखना, कभी भी अगर आपका कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब मैथमेटिकली निकाला गया ऑक्सीकरण संख्या का मान उसके ग्रुप नंबर से ज्यादा होता है, तो जितने एच रहते हैं सर उतना OH लगा दूंगा, जितने एच रहेंगे सर उतने OH लगा दूंगा। और डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन तो यहाँ जुड़ेगा ही जुड़ेगा, ठीक है, यहाँ भी O और H। भैया ध्यान से देखेंगे कितने आपने ऑक्सीजन यूज कर दिए, एक दो तीन चार दिए कितने थे, पांच, पांच दिए थे, तो एक काम करो ना यहाँ ऐसा कर दो, अब तो कहानी बन गया ना, बना नहीं बना, <laughs> हो गया काम खत्म। चलो अब बताओ इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है, तो इसका सर माइनस टू, इसका प्लस टू, इसका माइनस टू, इसका प्लस टू, इसका माइनस वन, इसका प्लस वन, इसका माइनस वन, इसका प्लस वन। क्यों माइनस वन? क्योंकि सिंगल बॉन्ड से जुड़ रहा हूं। तो अब बता दो कि अब सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ रहा है, टू थ्री फाइव और एक सिक्स, क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है, विच इज एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है। बाकी पूरा बॉन्ड का नेचर भी समझ पा रहे हो। क्या यहाँ पर परऑक्साइड बॉन्ड पाया जा रहा है? बिल्कुल पाया जा रहा है सर। ये वाला बॉन्ड ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में है, मतलब परऑक्साइड लिंकेज है। कोवेलेंट बॉन्ड पाया जा रहा है? बिल्कुल पाया जा रहा है सर, ठीक है। सिग्मा पाई बॉन्ड कैलकुलेट करना होगा, वो भी आराम से कर सकते हो।
नेचर बताओ एसिडिक है कि बेसिक है? सर एसिडिक है। कोवेलेंट बॉन्ड आया है मतलब गैसियस है कि सॉलिड स्टेट में है कि लिक्विड में? तो सर गैसियस स्टेट में रहेगा कि कोवेलेंट बॉन्ड वीक बॉन्ड है, ठीक है, तो गैस स्टेट। ऐसी H two S two O seven है सर, तो इसका स्ट्रक्चर ही सीधे आ जाऊं मैं कि ये कैलकुलेटेड ऑक्सीडेशन स्टेट ला रहा हूं, ये दो और ये चौदह, बारह बटा दो, ठीक है। ये तो चलो मैथमेटिकली भी प्लस सिक्स ही दे रहा है, बट अपन स्ट्रक्चर से आते हैं। दो सल्फर है, दो सल्फर, ऑक्सीजन इसे बांटा, इसको भी मिला, इसको भी मिला। यहाँ नीचे वाले को चाहो तो कोऑर्डिनेशन बॉन्ड से रिप्लेस कर दो, क्योंकि एक डबल बॉन्ड को अपन एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड मान सकते हैं। दो हाइड्रोजन था तो इधर से OH लगा दिया, इधर से भी OH लगा दिया, तो कुल मिला जुला के आप मेरे प्यारे साथियों आपको इतनी बात तो समझ में आ चुकी है कि छह ऑक्सीजन खत्म हो चुके हैं, तीन तीन, दो सल्फर खत्म हो चुके हैं, दो हाइड्रोजन खत्म हो चुके हैं, एक ऑक्सीजन बाकी है, तो वो इनके बीच में ऐसे जुड़ जाएगा। क्लियर है? इस पे सवाल बन जाता है एसओएस बॉन्ड कितने हैं? भैया एसओएस बॉन्ड एक है। एसएस बॉन्ड कितने हैं? सर जीरो है। साफ दिख रहा है ना। यहां अगर मैं पूछूंगा एसओएस बॉन्ड, तो एसओएस बॉन्ड इस पूरे स्ट्रक्चर में कितना मिल रहा है? एक मिल रहा है। एसएस बॉन्ड अगर मैं आपसे पूछ दूंगा सल्फर सल्फर बॉन्ड, वो है क्या इस स्ट्रक्चर में? सर नहीं है, सर जीरो है। चलो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने चलें, minus two plus two minus two, again coordination bond को भी डबल बॉन्ड मानते हो ना, और जिधर एरो रहता है वो नेगेटिव में रहता है, उसने इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्ट किया है तो ये प्लस टू छोड़ा, इसके कारण माइनस वन, इधर प्लस वन आया, इसके कारण ये भी सिंगल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ा है तो माइनस वन तो प्लस वन। आप बोलोगे हाइड्रोजन का कोई हिस्सेदारी है क्या? नहीं, क्योंकि हाइड्रोजन डायरेक्टली जुड़ा ही नहीं है। और किसी एक साइड वाले का ही काउंट करो, दूसरे वाले का बोनस मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि सिमिलर कंपाउंड तो है। तो इस बार आपको ऑक्सीडेशन स्टेट साफ साफ दिख रहा है, plus two plus one plus two plus one, मतलब टोटल प्लस सिक्स आ रहा है। कितना है सर? प्लस सिक्स आ रहा है। तो कितना सरल है ऑक्सीकरण संख्या को निकालना। इसका भी क्या आएगा सर? प्लस सिक्स ही आएगा, इसका भी प्लस सिक्स ही आएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है सर, दोनों का ही प्लस सिक्स है क्योंकि सिमेट्रिकल कंपाउंड है। अब उसका तुम लोग ला लोगे ना भाई, बिल्कुल सेम से बात है, H two S two O seven है तो स्ट्रक्चर कुछ आप इस तरीके से उठाओगे, इस बार ऐसा हो जाएगा ओ एच ओ एच, ठीक है जी। इस बार अगर पूछेगा एस ओ एस बॉन्ड कितने <laughs> तो कोई सल्फर और दो सल्फर के बीच में तो कोई ऑक्सीजन आया नहीं है, तो एस एस बॉन्ड जीरो हो गया। और एस एस बॉन्ड कितना आया है इस बार, तो इस बार आप साफ साफ समझ रहे हो सल्फर सल्फर से डायरेक्टली कनेक्टेड है, इसलिए एस एस बॉन्ड एक आया है। कितना आया सर? एक आया है। चलो एक मिनट, एक मिनट ध्यान से, ऑक्सीकरण संख्या लाना है, कितना आएगा ध्यान से देखेंगे, minus two plus two minus one plus one minus two plus two सल्फर सल्फर सेम एलिमेंट के बीच में, हाइड्रोजन हाइड्रोजन याद आ रहा है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन जब सेम एलिमेंट के बीच में चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होता ही नहीं है, इसलिए जीरो, इनके बीच में क्या रहा, जीरो रह गया करके टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना आ गया सर, टोटल पॉजिटिव चार्ज आया है प्लस फाइव, तो ऑक्सीडेशन स्टेट भी कितना आया, plus five. Sulphur sulphur covalent bond से जुड़े हैं, दैट्स वाई वहां पर आप जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट कंसीडर करोगे। हाँ, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड से जुड़े जाता तब की बात अलग रहती, पर कोवेलेंट बॉन्ड सहसंयोजी बंध से जुड़ा है तो जीरो ही चलोगे। ठीक, तो धीरे धीरे लेवल उठ रहा है हमारा। अब ये सब क्वेश्चन है C S C two, again ये आई में पूछा हुआ सवाल है। ठीक है, कैल्शियम का क्या लोगे, एक्स लोगे, प्लस कार्बन का कितना लेते हो सर, माइनस टू लेते हो, ऐसे कितने का, सॉरी प्लस फोर लेते हो, कार्बन का क्या लेते हो सर, प्लस फोर लेते हो, ऐसे कितने कार्बन है सर, दो है, इक्वल टू क्या कर दिए, जीरो कर दिए, तो x plus eight equal to zero, तो कैल्शियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया सर, माइनस एट। क्या ये सही है, क्या ये सही है? नहीं सर, आप तो शुरू शुरू में ही पढ़ा है कि किसी भी एल्कली मेटल्स या एल्कलाइन अर्थ मेटल की ऑक्सीकरण अवस्था फिक्स होती है। एल्कली मेटल्स बोला तो प्लस वन लेने का, एल्कलाइन अर्थ मेटल बोला तो प्लस टू लेने का, वो फिक्स होता है। यहाँ कहाँ माइनस एट दिखा रहा है, तो इसलिए बोलता हूँ हर जगह गणित नहीं लगाना है, यहाँ रसायन की बात हो रही है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर आपको बनाना पड़ेगा स्ट्रक्चर, क्योंकि एविडेंस तो मुझे देना है। मैं ऐसा बस बोल दूं अरे सर इसका प्लस टू होता है, क्यों होता है, क्योंकि लिखा हुआ है किताब में। नहीं, हम नहीं मानते, हम साइंस के स्टूडेंट हैं, हमारे सामने चीजें होंगी तो अच्छी बात है। तो अपन क्या करेंगे, स्ट्रक्चर बनाएंगे, जहां जहां काम फंसता है वहां स्ट्रक्चर बना दो। ये जो कैल्शियम है एल्कलाइन अर्थ मेटल की फैमिली का है, मतलब दो बॉन्ड बनाता है, तो दो बॉन्ड खोलेगा ये अपना ऐसे ऐसे। इस पे आईआईटी में क्या सवाल पूछा गया पता है, दो कार्बन यहां से जुड़ गए। अब कार्बन कितने बॉन्ड बनाते हैं सर, कार्बन बनाते हैं चार बॉन्ड, तो एक बॉन्ड से पहले से जुड़े थे, तीन बाकी था, तो आपस में ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ गए। आईआईटी में क्वेश्चन ये पूछा गया था, दो बार आया है सवाल ये कि कार्बन कार्बन के बीच में कितने सिग्मा बॉन्ड कितने पाई बॉन्ड है। तो सर तीन बॉन्ड है, इसमें एक सिग्मा रहेगा दो पाई। पूरे कंपाउंड में देखा जाए तो तीन सिग्मा दो पाई है, और कार्बन कार्बन के बीच में एक सिग्मा दो पाई है, यही सवाल आया था। तो स्ट्रक्चर पहले तो आना चाहिए भाई। अब बात आती है इसके ऑक्सीडेशन स्टेट की, तो मेरे प्यारे साथियों ये वाले कार्बन पे आप माइनस वन लोगे, यहाँ पे क्या छोड़ के गया प्लस वन, क्योंकि सिंगल बॉन्ड है ना, ये बॉन्ड टूटेगा तो एक पे प्लस आएगा एक पे माइनस आएगा। कौन प्लस लेगा, मेटल प्लस लेगा, calcium is a metal, that's why calcium पे प्लस वन आ गया, तो कार्बन पे माइनस वन। ये भी सिंगल बॉन्ड है पिंक वाला, इसको तोड़ो तो कार्बन पे माइनस वन तो कैल्शियम पे प्लस वन। तो अब मेरे प्यारे साथियों आप साफ समझ पा रहे हो कि इस बार जो ऑक्सीकरण अवस्था आ रहा है, ऑक्सीडेशन स्टेट आ रहा है, वो प्लस टू आ रहा है, which is absolutely correct. Calcium का प्लस टू आना भी चाहिए, कैल्शियम का प्लस टू आना भी चाहिए। ठीक है, तो कितनी बारीकी से हम लोग अब चीजों को डील कर पा रहे हैं, मजा आ रहा है कि नहीं भाई। ठीक है, अगला सवाल आपके सामने ये रहा, ध्यान देंगे, ए यार कहा हो गया ये, देखिएगा C A O C L two की बात हो रही है, इसका नाम ब्लीचिंग पाउडर है, ठीक है। हम लोग जो पानी वानी पीते हैं ना उसको प्यूरिफाई करने में काम आता है ब्लीचिंग पाउडर। इसका अगर आप लोग ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने जाओगे सर, अगेन मैथमेटिकली कैलकुलेशन करता हूं तो कैल्शियम का एक्स, एक मिनट ध्यान दो, इधर बनाता हूं पहले, कैल्शियम का एक्स ले लिया, प्लस ऑफ ऑक्सीजन का माइनस, ऑक्सीजन का माइनस टू लूंगा, ऐसा एक ही ऑक्सीजन है, ठीक है, प्लस ऑफ कार्बन क्लोरीन का माइनस वन, ऐसे दो है, इक्वल टू क्या कर दो जीरो, तो x minus two minus two equal to zero, x की वैल्यू माइनस फोर आई, क्या ये सही आई? तो सर लाए तो हो, सही लग तो रहा है पर होगा नहीं, क्योंकि कैल्शियम अल्कलाइन अर्थ मेटल का मेंबर है और कोई भी alkali metal alkaline earth metal का ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा फिक्स रहता है, दैट विल बी जीरो। सवाल इंपॉर्टेंट है, ये सवाल भी आप लोग के आई आई टीज नीट दुनिया भर के बड़े बड़े एग्जामों में रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है। क्या है सवाल? आपको इसका स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। हर बार की तरह कैल्शियम आ गया बीच में, है जी। कैल्शियम कितने बॉन्ड की औकात रखता है सर? दो। खोल दिया इसने अपने बॉन्ड, ओ ओ सी एल टू था, ध्यान समझो। ऑक्सीजन कितने बॉन्ड से जुड़ता है सर? ऑक्सीजन जुड़ता है सर डबल बॉन्ड से, और क्लोरीन जुड़ता है सिंगल बॉन्ड से। तो मेरे प्यारे साथियों यहां से आप समझिए कि ओ के साथ एक Cl जुड़ जाएगा और एक Cl यहां जुड़ेगा, एक Cl यहां जुड़ेगा। तो इस तरीके से आप समझ पा रहे हो कि कैल्शियम के ऊपर जो चार्जेस आई, सिंगल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ा करके माइनस वन प्लस वन, यहां से क्लोरीन का माइनस वन प्लस वन। सुनना मेरी बात को, मेरी बात को सुनना, कहना क्या चाह रहा हूं मैं, कैल्शियम का ऑक्सीडेशन स्टेट अब आपको दिख रहा है सर प्लस टू होगा, ध्यान से। बट जो सवाल क्या पूछता है, सवाल ये पूछता है, सवाल जो पूछता है उस पर ध्यान दो। ऑक्सीजन का कितना होगा सर? ऑक्सीजन का कितना होगा? ऑक्सीजन इधर से माइनस लिया है, जब ये वाला बॉन्ड भी डिप्लीट करोगे, तोड़ोगे, तो ऑक्सीजन और क्लोरीन में ज्यादा नेगेटिव तो ऑक्सीजन ने करके ये माइनस वन रखिएगा, करके इस क्लोरीन को क्या फेंकेगा, प्लस वन। ऑक्सीजन का minus one minus one total हो गया माइनस टू। बट अगर क्लोरीन की बात करोगे तो क्लोरीन में ध्यान समझो, ये वाला क्लोरीन क्या लिया है माइनस वन, और ये वाला क्लोरीन क्या पाया है प्लस वन। तो ये एक एक्सेप्शनल केस है कि ब्लीचिंग पाउडर में, ब्लीचिंग पाउडर में क्लोरीन के दो अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट आते हैं, प्लस वन भी आता है, माइनस वन भी आता है। बढ़िया बढ़िया एग्जाम में पूछा है ना, यूपीएससी तक के एग्जाम में इसको रिपीट कर चुका है। इसलिए ब्लीचिंग पाउडर का जो केमिकल कंपोजिशन होता है ना, वो C A plus two O C L minus, अरे दो नेगेटिव और एक पॉजिटिव मिला के ओ सी एल माइनस और C L plus, C L minus, ऐसे टाइप के आयंस में टूटता है ये, ठीक है। तो अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्ट्रक्चर बना पाए करके ऑक्सीडेशन ला पाए, स्टेट ला पाए। पी फोर ओ टेन है, ठीक है। पी फोर ओ टेन में इसका तो नॉर्मल है, बीस पाँच तो आ ही जाएगा, बट मैं स्ट्रक्चर इसका बना देना चाहता हूँ। तो प्यारे साथियों आप समझिए, पाँच चार हमारे पास फास्फोरस थे, लगा दिया मैंने चार कोनों पे, क्योंकि ये ऐसा क्वेश्चन है जिस पे आईआईटी एडवांस कॉम्प्रहेंशन दे चुका है, मतलब तीन क्वेश्चन का जोड़ा दिया था इस क्वेश्चन के ऊपर, तो लिटरली इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, एक काम करो, ऑक्सी एसिड है तो भैया पहले तो इधर double bond O, double bond O सबको बांट दो, सबको बांटा, ओके ठीक है, ये भी हो गया। अब करना क्या है, दस ऑक्सीजन यूटिलाइज करना है, तो हर दो फास्फोरस के बीच में ना एक ऑक्सीजन सेट करना है आपको। तो ये देखिए, ये दो फास्फोरस है, ठीक है, यहाँ भी दो फास्फोरस है, इनके बीच में अपन एक एक ऑक्सीजन सेट करते जाएंगे, like this, like that, this and that, rhyming बन गया ना। ठीक, हर दो फास्फोरस के बीच में एक ऑक्सीजन सेटअप कर दिया। अरे यार देखो तो यहाँ भी तो दो फास्फोरस है क्या, ध्यान सुनो, तो इनके बीच में भी ऐसा मैंने एक ऑक्सीजन सेट किया और इनके बीच में भी मैंने ऐसा एक ऑक्सीजन सेट किया। कितने ऑक्सीजन टोटल यूज हो चुके हैं, तो भैया व्हाइट वाले चार, डबल बॉन्ड वाले बाहर, चार पिंकी ऑक्सीजन आठ, दो ये ऑक्सीजन। तो इस तरीके से हमारा क्या बन गया, पी फोर ओ टेन का फाइनल स्ट्रक्चर बन गया। और अगर किसी एक का ऑक्सीडेशन स्टेट काउंट अप करना पड़ेगा तो minus two plus two, similarly minus one plus one, ये भी सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है तो माइनस वन प्लस वन, ये भी सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है तो माइनस वन प्लस वन। तो एक फास्फोरस जितने भी बॉन्ड से जुड़ा हुआ है टोटल उसका समेशन करने पे ऑक्सीडेशन अवस्था कितनी आ रही है, प्लस फाइव आ रही है, जो बिल्कुल एक्सेप्टेबल है। ठीक है, तो बढ़िया बढ़िया स्ट्रक्चर्स में आप ऑक्सीडेशन स्टेट काउंट अप कर सकते हो। ओके, चलिए अब ये लाइन तो मैं पहले ही आप लोग को बता दिया था, फिर भी एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जो न्यूट्रल एटम होते हैं, जो कभी किसी से रिएक्ट नहीं करते हैं, फ्री स्टेट में रहते हैं, मुक्त अवस्था में रहते हैं, उनकी ऑक्सीकरण संख्या आप जीरो ही लेते हो। ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है पॉजिटिव नेगेटिव जीरो फ्रैक्शन सब कुछ पॉसिबल है, ये भी आप लोग देख चुके हो आज के क्लास में ही। अगला पॉइंट ये था कि एक ही परमाणु का अलग अलग यौगिकों में ऑक्सीकरण संख्या भिन्न भिन्न संभव है। बिल्कुल है सर, बिल्कुल है, सारे के सारे कंपाउंड कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने हुए हैं, आगे वाले में ऑक्सीजन भी आ गया है, क्लोरीन भी आ गया, अलग बात है। देखो सब जगह आप लोगों को कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट लाना है, तो यहाँ पर कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा सर, माइनस फोर आएगा। अब मैथमेटिकली तुरंत सॉल्व करो, ये प्लस सिक्स उधर जाके minus six divided by two क्या हो गया, माइनस थ्री हो जाएगा। हाइड्रोजन का प्लस वन होता है, चार हाइड्रोजन प्लस फोर हो गया, इक्वल के उधर गया माइनस फोर हो गया, minus four divided by two करोगे तो माइनस टू हो जाएगा। हाइड्रोजन का plus one into two, two plus two हुआ, इक्वल के उधर जाके minus two divided by two करना, दो कार्बन है ना, तो ये माइनस वन हो गया, कितना हो गया minus one. Plus eight divided by three कितना हो जाएगा, प्लस एट उधर जाके माइनस एट भी तो होना है, माइनस एट बाई थ्री हो गया, ठीक है।
सीओ ऑक्सीजन का माइनस टू इक्वल के उधर जाके क्या हो गया सर? प्लस टू हो गया। सबका समझ पा रहे हो ना? सबका ऑक्सीडेशन स्टेट ला रहे हो आप लोग, ठीक। तो जब आप सबका ऑक्सीडेशन स्टेट ला रहे हो तब आप सीख पा रहे हो कि सारे केसेस में आप कार्बन का ही ऑक्सीडेशन नंबर संख्या निकाल रहे हो और वो ऑक्सीडेशन नंबर अलग-अलग कंपाउंड में अलग-अलग आ रहा है। किसी में नेगेटिव में आ रहा है, किसी में फ्रैक्शन में आ रहा है, किसी में पॉजिटिव में आ रहा है। इज दैट क्लियर एवरीवन? ठीक है, यहाँ भी क्या आ रहा है? प्लस फोर आ रहा है। तो यही बात तो लिखी हुई थी कि एक तो ऑक्सीडेशन नंबर पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, कभी जीरो भी हो सकता है और, अम, फ्रैक्शन में भी आ सकता है। और दूसरा पॉइंट कि अलग-अलग यौगिकों में एक ही तत्व अलग-अलग ऑक्सीकरण अवस्था को प्रदर्शित कर सकता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्चुअल पॉइंट्स हो गए। ओके, चलिए अब देखो कुछ ऑक्साइड्स के बारे में बात करेंगे। तो ऑक्साइड में याद रखना तीन टाइप के ऑक्साइड हम लोग को लेने रहते हैं। कितने टाइप के ऑक्साइड होते हैं सर? तीन टाइप के। एक आता है आप लोग का जिसको मैं नॉर्मल ऑक्साइड बोलता हूं, जैसे एच टू ओ है, ओ एफ टू है, एन ए टू ओ है, के टू ओ है, ये सारे के सारे नॉर्मल ऑक्साइड हैं। जिसमें याद रखेंगे मैं ऑक्साइड दिया हूं और यहां पर मैं लिख रहा हूं oxidation state on oxygen of oxygen atom, oxygen atom. तीन टाइप के आपको मेनली ऑक्साइड लेने हैं। ऑक्साइड मतलब जो ऑक्सीजन से मिलकर बने। नॉर्मल ऑक्साइड में ऑक्सीडेशन स्टेट ऑक्सीजन का माइनस टू आता है सर। जो पर ऑक्साइड होता है उस पर माइनस वन आता है, और जो सुपर ऑक्साइड होता है सर उस पर माइनस हाफ आता है। इसको पहले भी मैं पढ़ाया रहा हूं, ठीक है। तीन टाइप के ऑक्साइड है, करना कुछ नहीं है। Normal oxide, per oxide, super oxide, आधा करते जाओ तो माइनस टू का आधा माइनस वन हो गया, माइनस वन का आधा माइनस हाफ हो गया, बात खत्म, रटा गया, है ना। एग्जाम्पल्स देखना चाहो तो एग्जाम्पल्स देखना चाहो भाई तो इसका ले लो के टू ओ। क्या ले लो सर? के टू ओ, पोटेशियम ऑक्साइड है। के का पता है सर कितना होता है? प्लस टू होता है। के का प्लस वन होता है, ऐसे दो के हैं, प्लस टू हो गया, इक्वल के उधर गए, ऑक्सीडेशन स्टेट इसका यहाँ पर कितना आ गया सर? माइनस टू आ गया। सिमिलरली के टू ओ टू ले लेता हूं मैं, पोटेशियम पर ऑक्साइड, तो एक पोटेशियम का प्लस वन, ऐसे दो पोटेशियम प्लस टू, इक्वल को उधर गया माइनस टू हो गया, डिवाइडेड बाई टू करोगे ना क्योंकि दो ऑक्सीजन की बात कर रहे हो, तो ये माइनस वन हो जाएगा, minus two by two minus one हो गया। अब बात कर रहे हैं हम लोग सुपर ऑक्साइड की, तो ये हो जाएगा हमारा के ओ टू। क्या है के ओ टू? पूछा हुआ सवाल है, बहुत बार पूछा हुआ सवाल है। तो भैया पोटेशियम का क्या लोगे? प्लस वन हमेशा, मैंने पहले ही रूल बता दिया है, alkali metals, alkaline earth metal, हर केस में प्लस वन प्लस टू ही शो करेंगे, वो कभी नहीं चेंज करते। चेंज होगा तो ऑक्सीजन का चेंज होगा। प्लस ऑक्सीजन का क्या लोगे sir? Two times of x equal to zero. तो यहां से टू एक्स इक्वल्स टू क्या हो रहा है सर?
टू एक्स इक्वल्स टू ये प्लस वन उधर जाके माइनस वन हो गया, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, हाफ आई। इसका मतलब आप समझ गए कि के ओ टू एक कैसा कंपाउंड है, तो एक सुपर ऑक्साइड है। क्या है सर, सुपर ऑक्साइड है। क्लियर हो रही है बातें एकदम प्यार से, समझ में आ गया? तो बस यही चीज लिखा है कि in case of oxides, peroxide, super oxide, only oxidation state of oxygen changes. सब में खाली ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण अवस्था बदल रहा है, पोटेशियम सब में क्या लिया गया, प्लस वन ही लिया गया। इसी के ऊपर ना 2020 में जेईई मेंस पे एक बड़ा तरह से क्वेश्चन दे दिया था, बढ़िया बढ़िया लोग नेगेटिव किए थे उसमें, बढ़िया बढ़िया लोग। चलिए आगे बढ़ जाएं दोस्तों, ध्यान से देखिए। अब बात आ रही है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जिसको ऑक्सीडेंट बोलते हैं, मतलब ऑक्सीकारक। शुरू में ही बोला था ना मैं बताऊंगा इसको। और रिड्यूसिंग एजेंट जिसको अपचायक बोलते हैं, ये होते क्या है, तो ध्यान समझो। अभी एक बड़ी प्यारी सी मूवीज आ रही है मजनू करके, मिशन मजनू ऐसा कुछ करके है, सिद्धार्थ रॉय जी की। तो जैसे रॉ का कोई भी एजेंट है, उसमें वो रॉ एजेंट बने हुए हैं, रियल स्टोरी पे है ये मूवी कि भारत का एक रॉ एजेंट पाकिस्तान में रह के भारत के लिए काम किया और इतने लंबे समय तक रहा कि वहां सेना का एक बड़ा अधिकारी भी बन गया था। ठीक है, जो भी है उस स्टोरी पे फिल्म को बनाया गया है। तो आप उसको ऐसा समझो, यहाँ दो चीजें हैं। वो एजेंट क्या है, रॉ का एजेंट है, मतलब भारत का एजेंट है, पर काम कहाँ कर रहा है, पाकिस्तान में। दुख झेल रहा है, हजार कई सालों तक अपने परिवार से दूर है, अपने घर माता पिता से दूर है, वहां एक अलग नकाबी जिंदगी जी रहा है, है ना, नकाब वाली फेस। तो खुद के ऊपर बेचारा दुख ले रहा है। वही हाल इनका है। दो चीजें होती हैं, एक होता है तत्व और दूसरा होता है केमिकल रिएक्शन। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होंगे, एक खुद मतलब वो रॉ एजेंट खुद है, है कहां का, इंडिया का, पर काम कहां कर रहा है, पाकिस्तान में या किसी भी दूसरे बाहर के मुल्क में, है ना, अपने कंट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए खुद के ऊपर दुख ले रहा है ताकि कंट्री प्रोटेक्ट हो पाए। तो दोस्तों यहां ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का भी यही रोल है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सेल्फ रिड्यूस होगा, खुद क्या हो जाएगा, स्वयं अपचयित होगा, रिड्यूस होगा, ताकि केमिकल रिएक्शन क्या हो जाए, केमिकल रिएक्शन ऑक्सीकृत होता रहे। जैसे वो जो एजेंट था वो कहां रह रहा है, दूसरे मुल्क में, किसके लिए काम कर रहा है, इंडिया के लिए, रॉ का एजेंट इंडिया के लिए। तो ऑक्सीडाइजिंग, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब रिएक्शन, इंडिया क्या है, एक रिएक्शन है, उसके अंदर बहुत से लोग होते हैं, तो उसका एक आदमी है, एक एलिमेंट, उसका एक आदमी क्या रहेगा, एक तत्व रहेगा, बस बात इतना सा है, पकड़ लो बस इसको। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब इंडिया को ऑक्सीडाइज होना है, बट ऑब्वियसली बात है उसको ऑक्सीडाइज करने के लिए लोगों को बलिदान तो देना पड़ेगा ना, तो सेल्फ क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। इसी तरह रिड्यूसिंग एजेंट क्या होंगे, तो इंडिया को मतलब कि आप समझ लीजिए केमिकल रिएक्शन को क्या होना पड़ेगा, रिड्यूस होना पड़ेगा, अब वो अगर रिड्यूस हो रहा है तो उसको रिड्यूस करने के लिए दूसरे लोग सेक्रीफाइस करेंगे, अपने ऊपर उल्टा इफेक्ट लेंगे, खुद ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। तो यही प्रिंसिपल है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट का, कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जब भी ये बड़ा नाम आए तो समझ लेना कि ये रिएक्शन के लिए है, तो रिएक्शन ऑक्सीडाइज हो जाएगा, मतलब एलिमेंट सेल्फ रिड्यूस हो जाएगा। तो वह पदार्थ जो स्वयं अपचयित होता है परंतु रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया मतलब कंट्री, बड़ा चीज जिसमें कई सारे एलिमेंट आते हैं, वो क्या होना चाहिए, ऑक्सीकृत होना चाहिए। केमिकल रिएक्शन ऑक्सीडाइज हो जाए और सेल्फ रिड्यूस हो जाए, उसको हम, ऐसे एलिमेंट को हम लोग क्या नाम देते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीकारक के नाम से पुकारते हैं। जैसे मान के चलिए यहां पर टू सी एल माइनस से सी एल टू जीरो होता है से माइनस वन हुआ, इसका मतलब इसका ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ा है कि घटा है सर? ऑक्सीडेशन स्टेट घटा है। अगर ऑक्सीडेशन स्टेट घटा है तो आप समझ गए कि क्लोरीन क्या हो रहा है, सेल्फ रिड्यूस हो रहा है, सेल्फ रिड्यूस हो रहा है, स्वयं अपचयित हो रहा है। इसका मतलब ये क्या है, ऑक्सीडेंट है, ऑक्सीकारक है, जो स्वयं अपचयित हो पर अभिक्रिया को ऑक्सीकृत कर दे, वो क्या कहलाता है, ऑक्सीकारक कहलाता है, ऑक्सीडेंट कहलाता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाता है। ठीक है। सिमिलरली एमजीओ है, एमजी में आपको साफ साफ दिख रहा है सर यहाँ प्लस टू है और यहाँ से आप जीरो पे जा रहे हो कोई फ्री स्टेट में ना, तो आप साफ समझ रहे हो ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो रहा है, या ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर घट रहा है। ऑक्सीडेशन स्टेट घटने का मतलब आप समझ गए कि मैग्नीशियम जो रहेगा यहाँ पर दोस्तों सेल्फ क्या हो रहा है, मैग्नीशियम सेल्फ रिड्यूस हो रहा है, स्वयं अपचयित हो रहा है। इतना तो इंग्लिश चल जाएगा ना भाई, इसलिए ये कौन सा एजेंट है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का रोल प्ले कर रहा है, जो स्वयं रिड्यूस हो जाए वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक, इधर पकड़ो एफ ई प्लस थ्री से आप एफ ई प्लस टू जा रहे हो, फिर से पॉजिटिव चार्ज घट रहा है। जब भी पॉजिटिव चार्ज घटता है आपको पता है ये घटना क्या कहलाती है, ये घटना कहलाती है अपचयन। तो यहाँ एफ ई प्लस थ्री, कोई आयरन नहीं, एफ ई प्लस थ्री मतलब जो हमारा फेरिक आयन है वो सेल्फ रिड्यूस हो रहा है। और अगर ये सेल्फ रिड्यूस हुआ है साथियों, स्वयं अपचयित हुआ है, तो ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम किया होगा। ठीक है, मतलब प्रकृति का नियम लगेगा कि अगर कोई दुखी है तो सेम टाइम पे उसके दुख के कारण कोई सुखी है। जैसे क्लास में हम लोग पढ़ते थे ना बचपन में, अरे भाई कोई रैंक वन तभी आ पाता था जब दूसरा बंदा रैंक टू आता था, <laughs> है ना बेचारा, मगर रैंक टू बेचारा दुखी रहता था ना, कितना मेहनत करता हूँ नहीं होता करके। मेरी भी एक ऐसी वाकया थी, पता है, मेरा, मेरा दोस्त था आशिफ अंसारी करके, बड़ा नेक टू नेक कंपटीशन होता था यार दोनों बंदों के बीच में, मतलब मैं और उसके बीच में एकदम नेक टू नेक कंपटीशन। मतलब हमने छठवीं से साथ पकड़ा था, तिमाही छमाही वार्षिक तीन पेपर एक, अ, साल में होते हैं, दोनों के मिला के पूरे पेपर मिला के ना पॉइंट फाइव मार्क्स एक मार्क्स ऐसा डिफरेंस होता था। नौ अलग अलग पेपर, छठवीं सातवीं आठवीं, कभी भी हमारा ना दो नंबर चार नंबर से ज़्यादा कभी डिफरेंस आया ही नहीं है।
ठीक है। इन दोनों के बीच, इन दोनों लड़कों के बीच का कंपटीशन इतना यूनिक था, इतना यूनिक था कि आप सोच सकते हैं कि ये दोनों लड़के क्लास एट्थ हमारे टाइम उस समय बोर्ड होती थी, तो बोर्ड में वो मेरे से चार नंबर आगे था, तो जब वो चार नंबर आगे था तो वो राज्य में पहला था और मुझसे चार नंबर पीछे होकर राज्य में पांचवें स्थान पाया था। इतना neck competition, neck to neck. But obviously बात है, राज्य में पांचवें स्थान आना बहुत अच्छी बात है, इनाम मिला, सब कुछ मिला। अपने क्लास में तो दूसरा हूं ना मैं, ठीक है। तो ये बड़ा दुख रहता था मुझे और मैं बार बार यही सोचता था, यार क्या करूँ, पेपर में नाम तो छपा है पर कक्षा में तो दूसरा हूँ मैं। तो मैं अपने बड़े भैया से पूछा, मैं इसलिए मानता हूँ कि जो प्रेमजीत सर है ना, उन्होंने मेरी मॉनिटरिंग बड़ी अच्छी की है, अच्छे संस्कारों से पोषित हुआ मैं। उस बंदे ने बड़ी अच्छी बात बताई, तो इसलिए दूसरा आता है ना। अरे हमने स्कूल का रिकॉर्ड तोड़ दिया था, पता है, चालीस साल का स्कूल का रिकॉर्ड तोड़ा, बट फिर भी मैं सेकंड। पंचानवे पंचानवे अंठानवे अंठानवे परसेंट मार्क्स खींच रहे हैं, फिर भी सेकंड। मेरे भाई ने ये बात बोली थी जब एट्थ बोर्ड का मस्त टीवी वीवी पे रिजल्ट आया ऐसा टाइप का। अब तो बोर्ड बंद हो चुका है, आठवीं दसवीं भी रह गया, वो भी बंद ही कर रहे हैं अब तो, इसलिए बच्चों का ना पूरा एजुकेशनल प्रोफाइल ही खराब हो चुका है। तो उस बंदे ने ना बड़ा प्यारा बात बोला, देख तू इसलिए पीछे होता है ना क्योंकि तू उसको पीछे करने जाता है, तू उससे आगे निकलने नहीं जाता। शब्द में बड़ी गहराई है, किसी को पीछे करना और किसी से आगे निकलना दोनों में बहुत अंतर है। आप रनिंग कर रहे हो, किसी को पीछे करना है, पैर पकड़ा खींच दो, और आपको अगर आगे निकलना है तो आपको खुद के ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी, तबाही मेहनत करनी पड़ेगी। और ऐसा वाक्य हुआ था आफ्टर एट्थ बोर्ड, मेरी एक स्कूल की सीनियर टीचर थी, उन्होंने ऐसे मुंह पे बोल दिया था, हम तीन लोग एक साथ थे, मैं एक दो दोस्त और, तो ऐसे बोल देते सत्यजीत बहुत मेहनत करता है पर आसिफ को कभी पीछे नहीं कर पाता है। मैं मुंह पे बोला था मैडम को, मैडम अब मेरे को आसिफ को पीछे नहीं करना है, खुद मैं अब आगे आ जाऊंगा और इस साल का रिजल्ट देख लेना मैम। और हुआ भी वही, जब क्लास नाइन्थ का रिजल्ट आया, इंटर स्कूल टॉप किया मैं, रिकॉर्ड बनाया, एक नया रिकॉर्ड, मजा आ गया था भाई नाइन्थ में। <laughs> तो सोचिए, और वो फिर पीछे हुआ मेरे से सत्रह मार्जिन नंबर के मार्जिन से पीछे हुआ टेंथ में, फिर ये बंदा स्टेट रैंक वन हो गया और वो बंदा 86 परसेंट पे उतर गया, लगभग लगभग बारह चौदह परसेंट का डिफरेंस। तो ये चीज़ें होती हैं। और ट्वेल्थ में आते आते तक वो 68 परसेंट पे आ गए। तो मुद्दा ये है ना कि आप किसी को पीछे करने ही मत जाओ। वो बंदा ये चीज़ भूल भूल गया था, उसको भूख थी फर्स्ट वन रैंक वन की, जीवन में क्लास नर्सरी से उसका रैंक वन ही चला है, बट ऐसी लड़ाई जब होना तब मजा आता है यार, जो कभी रैंक वन ही आया हो उसको यार तोड़ दो। और उसको जब मैं तोड़ने गया ना, उसको तोड़ने नहीं गया, उसको तोड़ने के चक्कर में मैंने खुद पे काम करने गया, करके मेरा पर्सनल डेवलपमेंट बहुत अच्छा हुआ, स्टेट टॉपर्स भी हुए, पैसे मिले, आज पढ़े हैं अच्छा, वही ज्ञान का आप लोगों के लिए काम आ रहा है। चलिए दोस्तों, इसलिए thanks to that particular boy, ठीक है, कि उनके कारण आदमी किताबों से दोस्ती कर बैठा, और किताबों की दोस्ती सबसे खूबसूरत दोस्ती है। यहाँ ध्यान से आइए, आयोडीन का जीरो है, यहाँ पे माइनस वन आएगा, तो सर जीरो से लेकर आप माइनस वन जा रहे हो, आपको ऑक्सीडेंट रिडक्टेंट दोनों पहचानना है। तो आप यहाँ समझ पा रहे हो जीरो से माइनस वन जाने में यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या क्या हो रहा है सर, घट रहा है। अगर ऑक्सीडेशन नंबर घट रहा है तो सेल्फ रिड्यू-, रिड्यूस्ड हो रहा है, ये ये क्या हो रहा है, सेल्फ रिड्यूस्ड, दैट मीन्स कि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का रोल प्ले करेगा, ऑक्सीकारक हो जाएगा। वहीं पर, वहीं पर सल्फर देखो, यहाँ पर माइनस टू है, माइनस टू से सल्फर कहाँ जा रहा है, जीरो तक जा रहा है। तो भैया सल्फर का क्या रोल चल रहा है, माइनस टू से जीरो, ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो रहा है सर, बढ़ रहा है ना। अगर बढ़ रहा है तो सल्फर सेल्फ ऑक्सीडाइज हो रहा है, और जो सेल्फ ऑक्सीडाइज्ड होते हैं दोस्तों वो रिड्यूसिंग एजेंट कहलाते हैं। तो आपसे पूछा गया था कि ये कंप्लीट रेडॉक्स रिएक्शन है, इसमें कौन ऑक्सीकारक है कौन अपचायक है, तत्काल प्रभाव से आप बता पाओगे कि नहीं, बिल्कुल बताना है, ठीक है। चलो इसको पकड़ो, इसको पकड़ता हूं, Zn से ZnSO4 बना है, यहाँ Zn का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो लोगे, SO4 पे माइनस टू चार्ज आता है करके Zn पे प्लस टू चार्ज आएगा। तो आप यहाँ से समझ पाए कि आपका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है जीरो से प्लस टू जा रहा है, मतलब बढ़ रहा है। बढ़ रहा है का मतलब क्या हो गया कि जो Zn है वो सेल्फ ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है ना, स्वयं ऑक्सीकृत हो रहा है। तो जब वो स्वयं ऑक्सीकृत हो रहा है तो ससुरा रिड्यूसिंग एजेंट कहलाएगा। Similarly, similarly C U plus two से आप कहाँ भेज रहे हो, जीरो पे भेज रहे हो। कॉपर जो है ना लेस रिएक्टिव मेटल में आता है, जिंक उसको रिप्लेस कर दिया। तो यहाँ पर आप समझ रहे हो कि जो ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस टू से जीरो जा रहा है, मतलब घट रहा है। अगर घट रहा है तो कॉपर का ऑक्सीडेशन स्टेट घटने का मतलब है कि वो सेल्फ रिड्यूस्ड हो गया, और जो सेल्फ रिड्यूस्ड होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाता है। तो किसी भी केमिकल रिएक्शन, कोई भी रेडॉक्स रिएक्शन आपको दिया जाए, आपसे अगर ऑक्सीकारक अपचायक का पहचान करने पूछे, आप बहुत ही सरलता से आप बता सकते हो, यस और नो, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो में हम इतना ही रखेंगे, ठीक है। हालांकि आज हमने बहुत सारी पढ़ाई कर ली है, आज हमने ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना सीखा, ऑक्सीकारक अपचायक की प्रवृत्ति जानी, रेडॉक्स रिएक्शन को समझा, अलग-अलग कंपाउंड में बिना मैथमेटिक्स के कैसे हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर को निकालते हैं, ये सारी बातों को हमने जाना, ठीक है। एक्सेप्शंस केस देखे, जैसे ये आप लोगों का बटरफ्लाई स्ट्रक्चर आया था, इतना प्यारा सा सुंदर सा नीली तितली, ठीक है। एक एक मैंने आप लोग को एक्सेप्शनल चीज़ें यहाँ पर डील आउट कराई। ये सारे आप लोग के बड़े-बड़े एग्जामों में आए हुए प्रश्न हैं और इससे ज़्यादा बाहर कभी कुछ भी नहीं जाता, इसलिए मैं क्लास में बहुत सारे क्वेश्चंस भी कराते चलता हूँ।
ये सारे कॉन्सेप्ट आपने जाने कि कभी भी न्यूट्रल एटम का या आपस में बॉन्डिंग किए हुए मॉलिक्यूल्स का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो लेना है, ऑक्सीडेशन नंबर जो आता है या स्टेट जो आता है पॉजिटिव, नेगेटिव, जीरो, फ्रैक्शन सब कुछ संभव है। एक ही एलिमेंट का अलग-अलग यौगिकों में ऑक्सीकरण संख्या अलग-अलग आ सकता है। ठीक है, ऑक्साइड्स की भी हमने नेचर देख डाले इसी लेक्चर में कि ऑक्साइड तीन टाइप के लेंगे, peroxide, super oxide, normal oxide. Normal oxide का ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू, पर ऑक्साइड का माइनस वन, सुपर ऑक्साइड का minus half. Alkali metals, alkaline earth metal हमेशा क्या होती हैं, प्लस वन और प्लस टू ही देती हैं। ठीक है, बाकी हमने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट, ये सारा कॉन्सेप्ट आज के क्लास में हमने डील किया है। होप सो आज का क्लास आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। ऐसा ही स्नेह प्यार बनाए रखिए। नेक्स्ट क्लास आंधी तूफान रहने वाली है। आप सोच भी नहीं सकते कि मैं आपका मेंटल स्टेटस को किस लेवल तक वहां पर उठा के रखने वाला हूं। तो अगला क्लास याद से आप लोग को पढ़ना है। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।